नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित विश्वकर्मा एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel DV online study में स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसा कि आप सब देख रहे हैं कि यहाँ पे हम लोग RRB ALP and take 2024 का जो एग्जाम होने को है दोस्तों उसी की हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं। खासकर दोस्तों ये जो वीडियो और सीरीज हमारी जो चल रही है दोस्तों ये रेलवे के सभी प्रकार के एग्जामों के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होगी। जैसे कि दोस्तों railway JE, NTPC, group D, RPF, SI, paramedical, दोस्तों इन सभी प्रकार के एग्जामों के लिए ये वीडियो और ये सीरीज हमारी बेहद ही महत्वपूर्ण वीडियो होगी। दोस्तों आपको बता दूं कि महत्वपूर्ण इस बात के लिए होगी कि रेलवे ने पिछले कुछ वर्षों में जितने भी एग्जाम करवाए हैं उन सारे एग्जामों में पूछे गए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चनों को यहाँ पे हम लोग चैप्टर वाइज चैप्टर सॉल्व कर रहे हैं। दोस्तों हर रोज की तरह आज हमने फिर से रक्त संबंध यानी कि blood relation का आज हम लोग दोस्तों पार्ट 5 पढ़ेंगे। इस पार्ट में टोटल दोस्तों हम लोग क्वेश्चन 121 से लेकर के 150 नंबर तक के क्वेश्चनों को बहुत ही सिंपल और सरल तरीके से हल करना सीखेंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो और ये सीरीज हमारी पसंद आए तो आप हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा और दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी जरूर दबा लीजिएगा। साथ में दोस्तों यदि आपका कोई भी राय या सुझाव हो तो आप अपनी राय और सुझाव में कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। और पहला क्वेश्चन दोस्तों हमारा ये रहा। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, इस पे कहा गया कि रीता ने कहा वह मेरी माँ के दादा की एकमात्र परपोती का दामाद है, वह रीता से कैसे संबंधित है, ये बात यहाँ पे हमको बताना है। दोस्तों अगर देखेंगे तो ये हमारा आरपीएफ कांस्टेबल 2019 के पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था। रीता ने कहा, तो देख लीजिए सबसे पहले यहाँ पे कहीं हम रीता बना लेते हैं, ये रीता हो गई। रीता ने कहा वह मेरी माँ यानी कि रीता की माँ, ठीक है, यहाँ पे हम रीता की माँ बना लेते हैं। वह मेरी माँ के दादा की एकमात्र परपोती का दामाद है। मेरी माँ के दादा, तो मेरी माँ के दादा का मतलब कौन हो जाएंगे, माँ के पहले पिता हो जाएंगे और पिता के जो पिता होंगे वही कौन हो जाएंगे, वही ये पिता के फिर ये पिता होंगे, तो ये हमारी माँ के कौन बन जाएंगे, ये हमारी माँ के दादा बन जाएंगे। ठीक है, ये हमारी दादा बन जाएंगे, यानी कि जो हमारी हम अपनी भाषा पर बोलते हैं दोस्तों आजी और बाबा, उसको किताबी भाषा में दादा और दादी बोला जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पिता के पिता हमारे बाबा हो जाएंगे, वही हमारे दादा बनेंगे जाकर। ठीक है, तो ये दादा हो गया। फिर कहा गया है कि माँ के दादा की एकमात्र परपोती का दामाद, तो यहाँ पे अगर देखें तो एकमात्र परपोती देख लीजिएगा, एकमात्र परपोती कौन हो जाएंगे, देखिए ये इसकी रीता जो हो जाएगी ये दादा की ये एकमात्र परपोती हो जाएगी, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं परपोती। ठीक है, ये इनके मतलब रीता की माँ के जो दादा हैं उनका संबंध रीता से क्या हो जाएगा, ये परपोती बन जाएंगे। ठीक है, अब अगर आगे देखेंगे तो आगे यहाँ से देख लीजिएगा, यहाँ पे और आगे हमारा यहाँ पे दिया ये गया है, इस पे कहा गया है क्वेश्चन पे, फिर आगे कहा है कि वह रीता से कैसे, हाँ मतलब उसके दादा की एकमात्र परपोती का दामाद है, तो परपोती का दामाद है, देखिए पर मतलब एकमात्र परपोती का दामाद है, तो यानी कि देखिए यानी कि अब यहाँ पे कहा है रीता ने कहा वह मेरी माँ के दादा की एकमात्र परपोती का दामाद है।
यानी कि परपोती का दामाद। देखिए रीता के अब यहाँ पे कौन होगी, रीता की भी कोई बेटी होगी। अब बेटी का जो ये इधर मान लीजिएगा ये पति होगा, ये बेटी का जो पति होगा ये मान लीजिए पति है किसका, ये बेटी का, तो ये बेटी है, ये प्लस पुरुष है, तो यानी कि इनका ये दोनों का क्या बन गया, एक कॉम्बिनेशन बन गया, हस्बैंड वाइफ का बन गया, ठीक है, ये हस्बैंड वाइफ हो गए। तो अब इनके परपोती का ये कौन हो जाएगा, यानी कि बिटिया का, ये रीता की ये बेटी है, अब बेटी का जो हस्बैंड होगा वो ये इनका क्या हो जाएगा, दामाद हो जाएगा, दामाद हो गया। तो अब क्वेश्चन में क्या पूछा क्या गया है, तो वह रीता से कैसे संबंधित है, वह रीता से कैसे संबंधित है। देखिए रीता से यह व्यक्ति कैसे संबंधित है, दामाद के रूप में संबंधित है। तो दामाद हमारे यहाँ पे देख लीजिए कौन सा हो जाएगा, वह परपोती का दामाद है। देखिए परपोती का ये दामाद है, तो ये रीता से कैसे संबंधित होगा, रीता का दामाद बन जाएगा। तो वह रीता से कैसे संबंधित है, रीता का दामाद, यानी कि 121 का हमारा ए के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। 121 के बाद दोस्तों 122 नंबर, और 122 नंबर क्वेश्चन पे यहाँ पे देख लीजिए दिया गया है कि एक महिला की ओर संकेत करते हुए उर्मी से कहा कि वह मेरे पिता के इकलौते बेटे की दादी की बहू है। यह महिला उर्मी से कैसे संबंधित है, निम्नलिखित वस्तुनिष्ठ से चुने। ये हमारे चार ऑप्शन दिए गए, इन्हीं में से हमको चुन करके बताना है कि कौन सा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन में कहा है कि एक महिला की ओर संकेत करते हुए उर्मी से कहा, उर्मी से कहा गया। अब देखिए उर्मी से क्या कहा, वह मेरे पिता के इकलौते बेटे, यानी कि उर्मी से क्या कहा गया, देखिए उर्मी यहाँ पे हम लिख लेते हैं, कहीं उर्मी हो गया, तो कहा गया उर्मी से कहा कि वह मेरे पिता के इकलौते बेटे, मान लीजिएगा ये यहाँ पे मेरे पिता हो जाएंगे, यानी कि उर्मी के पिता हो गए। अब पिता के इकलौते बेटे कहा है, तो यहाँ पे इकलौता बेटा इनका यहाँ पे मान लीजिएगा ये हो जाएगा इकलौता, आगे लिख लेते हैं दोस्तों बेटा, यहाँ पे इकलौता बेटा, यहाँ पे हम लिख देते हैं दोस्तों इनका इकलौता बेटा, ये हो गया। अर्थात ये उर्मी का कौन हो जाएगा, ये उर्मी का भाई हो जाएगा, एक प्रकार से कह लीजिएगा ये उर्मी का भाई हो जाएगा। तो ये क्या बन गया दोस्तों, उर्मी का ये भाई बन गया, ठीक है, उर्मी का भाई हो गया, इसकी ये बहन बन गई, ठीक है। आगे देख लेते हैं, वह मेरे पिता के इकलौते बेटे की दादी की बहू है। मेरे इकलौते मतलब मेरे पिता के इकलौते बेटे की दादी, अब बेटे की दादी कौन बनेगी, यानी कि पिता की जो माँ होंगी जाकर के वही बन जाएंगी, दादी बन जाएंगी। तो देखिए ये कौन बन गई, ये बेटे की कौन बन गई, ये बन गई दादी बन गई। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं दोस्तों दादी शब्द लिख देते हैं। बेटे की दादी की बहू है, बेटे के दादी की जो कौन है दोस्तों, बहू है। तो दादी की बहू कौन बनेगी जाकर दोस्तों देख लीजिएगा, दादी की ये बहू बनेगी जाकर के यहाँ पे ये बनेंगी जाकर के, ये पिता जो हमारे हैं इन्हीं पिता की ये पत्नी बन जाएंगी, यानी कि पत्नी बन जाएंगी। तो ये पिता की कौन बन जाएंगी दोस्तों, पत्नी बन गई ये कह लीजिएगा। तो इनका एक हस्बैंड वाइफ का पेयर यहाँ से ये बन गया, ठीक है, ये हो गया। और ये पिता के माँ की ये कौन हो जाएंगी, ये बन जाएंगी माँ की बहू बन जाएंगी, बहू है। यह महिला उर्मी से कैसे संबंधित है? देखिए इस महिला की बात की गई है, यही महिला एक महिला की ओर संकेत करते हुए उर्मी ने कहा। उर्मी जो है यही महिला है संकेत करने वाली, ये संकेत करने वाली महिला है, ठीक है ना, ये संकेत करने वाली महिला है। तो कहा गया कि उर्मी से, महिला उर्मी से कैसे संबंधित है, ये जो महिला है उर्मी से कैसे संबंधित, तो उर्मी की ये कौन हो जाएंगे? देखिए जब उर्मी के पिता हैं, पिता की पत्नी, तो उर्मी की ये कौन बन जाएगी, माँ बन जाएगी। तो माँ से संबंधित है, माँ शब्द हमारा दिया गया बी पे, तो यहाँ पे दोस्तों हमारा 122 का बी के साथ ये क्वेश्चन राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 122 के बाद दोस्तों 123 नंबर, और 123 नंबर पे यहाँ पे देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा गया है कि अपने पति को नितिन का परिचय, अपने पति को नितिन का परिचय कराते हुए एक महिला ने कहा उसके भाई का पिता मेरे दादा की इकलौती संतान है, यह औरत नितिन से कैसे संबंधित है, ये बात हमको यहाँ पे बतानी है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, अपने पति को नितिन का परिचय कराते हुए एक महिला ने कहा, महिला मान लीजिएगा कोई महिला है, यानी कि हमने यहाँ पे लिख दिया दोस्तों महिला लिख दिया। अब ये महिला जो है मतलब अपने पति को नितिन का परिचय कराते हुए एक महिला ने कहा। अब एक महिला क्या कहती है अपने पति से परिचय नितिन के बारे में करवाती, कह रहा है उसके भाई का पिता, यानी कि नितिन के भाई का पिता। तो यहाँ पे कहीं भी हम मान लेते हैं, मान लीजिएगा कहीं नितिन हमारा इस जगह पे होगा, थोड़ी देर के लिए नितिन का जो भाई होगा, यहाँ पे मान लेते हैं नितिन का ये कौन है दोस्तों, ये नितिन का भाई है, ठीक है। नितिन का भाई जो होगा, कह रहा उसके भाई का पिता, यानी कि इसके भाई का पिता, यहाँ पे मान लेते हैं इसके भाई के पिता हो गया, इसके भाई का पिता मेरे दादा की इकलौती संतान है, यानी कि मेरे दादा की इकलौती संतान है, तो मेरे दादा की इकलौती संतान है। यहाँ पे मान लीजिएगा इनके पिता यहाँ पे ये हो जाएंगे, यानी कि इनके पिता को हम और यहाँ पे मान लेते हैं पिता, तो ये इनको क्या मान लेते हैं, ये इनके दादा हो जाएंगे, ये इनके दादा हो जाएंगे। जब ये दोनों भाई भाई हो गए तो ये भी इसकी कहीं ना कहीं बहन बनेगी जा करके। हम इसको क्या मान लेते हैं, अगर इसको हम बहन मान लें, ये नितिन की बहन मान लेते हैं इस जगह पे नितिन की बहन, तभी तो ये महिला इसके पिता की दादा बन जाएंगी ये, यानी कि इसके भाई के पिता की पिता की ये दादा बन जाएगी। इसने कहा ना उसके भाई का पिता, उस नितिन के भाई का पिता मेरे, नितिन के भाई का पिता मेरे दादा की इकलौती संतान है, यानी नितिन के जो भाई का पिता है, यानी कि ये जो हो जाएंगे ये दादा की इकलौती संतान हो जाएंगी। कौन हो जाएंगे दोस्तों, ये हो जाएंगी इकलौती संतान। यहाँ पे हम लिख देते हैं दोस्तों इकलौती संतान, देख लीजिएगा हमने यहाँ से क्या लिख दिया दोस्तों, इकलौती संतान। ये आप समझ जाएंगे यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, ये इकलौती संतान हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं इकलौती संतान। तो यहां से देख लीजिए हमने लिख दिया दोस्तों इकलौती संतान हो गई, ठीक है। अब कहा गया है इकलौती संतान है, यह औरत नितिन से कैसे संबंधित है। यह जो औरत है दोस्तों नितिन से कैसे संबंधित है, तो नितिन से कैसे संबंधित है ये औरत, ऐसे हम पूछा गया है। तो समझ लीजिए कौन है ये, इसकी बहन है दोस्तों, बहन नितिन की कौन है दोस्तों, बहन। बहन शब्द यहाँ पे देख लीजिए दिया गया सी पे, तो 123 का दोस्तों हमारा सी के साथ ये क्वेश्चन राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे दोस्तों 123 के बाद दोस्तों 124 नंबर, और 124 नंबर में देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा गया कि आनंद की मां चंद्रा के पिता के पुत्र की बहन है। आनंद चंद्रा के पिता से कैसे संबंधित है, आनंद की मां। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर हम कह लेते हैं, कहीं लिख लेते हैं आनंद लिख दिया दोस्तों, यहाँ पे मान लीजिए हमने आनंद लिख दिया। अब क्वेश्चन में कहा है आनंद की जो माँ है, तो यहाँ पे हम आनंद की माँ बना देते हैं, ये आनंद की माँ हो गई। आनंद की माँ चंद्रा के पिता, अब देखिए चंद्रा के पिता, आनंद की माँ चंद्रा के पिता के पुत्र की बहन है। चंद्रा आनंद की माँ, आनंद की माँ चंद्रा के पिता, अब दोस्तों यहाँ पे देख लीजिएगा आनंद की जो माँ होंगी वो चंद्रा के पिता, तो यहाँ पे हम कहीं मान लेते हैं दोस्तों चंद्रा, चंद्रा के पिता, तो यहाँ पे हम मान लेते हैं कि चंद्रा के पिता हो जाएंगे, चंद्रा के पिता। देखिए आनंद की जो माँ होगी, फिर इतना आनंद की माँ बना दिया, फिर कह रहा है चंद्रा के पिता, चंद्रा के जो पिता के पुत्र की बहन है, चंद्रा के पिता के पुत्र, पुत्र यहाँ पे मान लीजिएगा ये होगा, ये पुत्र, पुत्र की बहन है, ये दोस्तों कौन हो जाएगी, ये पुत्र की ये बहन हो जाएगी। यानी कि ये देख लीजिएगा इतना हमारा ऐसे बनेगा जाकर के डायग्राम, ठीक है ना। तो यहाँ पे देख लीजिए आनंद की जो माँ होगी वो चंद्रा के पिता के पुत्र की बहन है, पुत्र की बहन है। आनंद चंद्रा के पिता से कैसे संबंधित है, ये जो आनंद है चंद्रा के पिता से कैसे संबंधित है, यहाँ पे बात बतानी है। तो हम कह देंगे चंद्रा के पिता से कैसे संबंधित है आनंद, ये चंद्रा के पिता से कैसे संबंधित है आनंद, ये बात बतानी है। तो देख लीजिएगा ये आनंद की माँ है, ये माँ के जो ये भी माँ के ही तो पिता होंगे, ये माँ के भी पिता बन जाएंगे, ये माँ के पिता हो जाएंगे, ये कौन हो जाएंगे, माँ के पिता हो जाएंगे। तो एक प्रकार से ये कह लीजिएगा जब ये माँ के पिता हैं तो ये इनकी बेटी ये है, इनकी बेटी ये है। अब बेटी का जो लड़का है तो ये इनका कौन होगा, यानी बेटी की लड़की को हम लोग यहाँ पे क्या बोलेंगे, यानी कि पोता बोलेंगे। यानी कि 124 का डी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। यानी कि बेटी के बेटा को हम लोग क्या बोलेंगे, पोता बोलेंगे। यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा 124 का डी के साथ ये क्वेश्चन यहाँ पे राइट हो जाएगा। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों, 124 के बाद दोस्तों 125 नंबर, और 125 नंबर क्वेश्चन पे देख लीजिए यहाँ पे दिया ये गया है कि राम ने कहा यह लड़की मेरे माँ के पोते की पत्नी है, राम उस लड़की का कौन है। अब देख लीजिएगा राम ने कहा, कौन कह रहा है दोस्तों, राम कह रहा है। यहाँ पे मान लीजिए राम है, राम क्या कह रहा है, अब देखिए राम ने कहा यह जो लड़की है मेरी माँ के पोते की पत्नी है, मेरी माँ, तो राम की माँ मान लेते हैं यहाँ पे, राम की माँ हो गई यहाँ पे।
अब राम की माँ, तो हमने राम की माँ मान लिया। राम ने कहा यह लड़की जो है मेरी माँ के पोते की पत्नी है। अब राम के पोते की पत्नी है, राम के माँ की पोते, राम की माँ की पोता कौन हो जाएगा इस जगह? देखिए राम का जो बेटा होगा इस जगह पे, ये बेटा जो होगा यही इसके क्या बनेगा दोस्तों, यही इसका पोता बन जाएगा, राम के माँ का पोता हो जाएगा, ठीक है, ये राम के माँ का पोता हो गया। अब पोते की पत्नी यानी कि राम, यह लड़की जो है मेरे माँ के पोते की पत्नी है, तो यानी कि पोते की ये कौन हो जाएगी, लड़की पत्नी हो जाएगी, तो यहाँ पे ये पत्नी हो गई। तो कह रहा है राम उस लड़की से, लड़की जो है ये जो लड़की, यही लड़की की बात की गई है, यही लड़की, ठीक है ना, यही लड़की की बात की गई है। तो ये लड़की जो है राम उस लड़की का कौन है, कह रहा है इस लड़की का राम कौन हो जाएगा, तो राम हमारा कौन हो जाएगा दोस्तों, इस लड़की का ये राम कौन बन जाएगा। जब ये राम का ये बेटा है, अब बेटे की जो पत्नी होगी तो ये बेटे का जो पिता होगा वो पत्नी का कौन हो जाएगा, ससुर हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा ससुर हो जाएगा। ससुर शब्द हमारा दिया गया सी पे, तो 125 का दोस्तों हमारा सी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 125 के बाद दोस्तों 126 नंबर, और यहां से देख लीजिए दिया गया है कि एक तस्वीर में एक लड़के की ओर इशारा करते हुए रानी ने कहा। अब दोस्तों यहाँ पे कौन कह रहा है, रानी ने कहा। तो यहाँ पे रानी ने कहा उसकी माँ की इकलौती बेटी मेरी माँ है, रानी उस लड़के से कैसे संबंधित है। तो देख लीजिए रानी ने कहा तो रानी हम बना लेते हैं। एक तस्वीर में एक लड़के की ओर इशारा करते हुए रानी ने कहा, ठीक है, रानी ने क्या कहा है, तो अब यहाँ पे देख लीजिए रानी ने कहा है, एक लड़के की ओर इशारा करते हुए रानी ने कहा उसकी माँ की इकलौती बेटी, यानी कि किसकी माँ की बेटी, उस मतलब तस्वीर वाले लड़के की माँ की इकलौती बेटी। तो यहाँ पे कहीं मान लेते हैं तस्वीर वाले लड़के की, यहाँ पे देखिए कहा गया एक तस्वीर में एक लड़के की ओर इशारा करते हुए रानी ने कहा उसकी माँ, यानी तस्वीर वाले की माँ की इकलौती बेटी, इकलौती बेटी मेरी माँ है, यानी कि इसकी जो रानी की जो माँ होगी, देख लीजिए रानी की जो माँ होगी वो तस्वीर वाले व्यक्ति की, तस्वीर वाले व्यक्ति की माँ की इकलौती बेटी है। तो तस्वीर यहाँ पे हम लिख देते हैं दोस्तों, ये कौन है, ये दोस्तों तस्वीर वाला व्यक्ति है, ठीक है ना। एक लड़के की ओर इशारा करते हुए एक तस्वीर में एक लड़के की ओर, तो यहाँ पे तस्वीर वाला कौन है, ये तस्वीर वाला लड़का है, ठीक है, तस्वीर वाला लड़का हो गया। अब कहा गया इस तस्वीर वाले लड़के की ओर रानी इशारा करके कहती है कि, इशारा करते हुए कहती है रानी ने कहा उसकी माँ, यानी कि इस तस्वीर वाले की जो माँ होगी, यहाँ पे देख लीजिए इस तस्वीर वाले की जो माँ है, माँ की इकलौती बेटी मेरी माँ है। अब इसकी इकलौती बेटी मेरी माँ है, यानी कि हम यहाँ पे लिख देंगे इकलौती आगे लिख देंगे दोस्तों बेटी, यानी कि इनकी इकलौती बेटी, अकेली बेटी यही है, और ये मेरी माँ है, तो कहा गया मेरी माँ है, तो रानी उस लड़के से कैसे संबंधित है। देखिए तो ये क्या हो जाएगा, रानी के माँ का ये कौन हो जाएगा, रानी के माँ का ये भाई बन जाएगा। जब ये रानी के माँ का भाई बन गया तो अब ये कहा गया है कि उस लड़के से कैसे संबंधित है रानी, रानी उस लड़के से, ये रानी जो है इस लड़के से कैसे संबंधित है, ये यहाँ पे पूछा गया है। तो अगर देखें तो यहाँ पे इसने ये बताया कि हम कहेंगे रानी जो है उस लड़के से कैसे संबंधित है, यानी कि ये जो लड़के से ये रानी कैसे संबंधित है ये पूछा गया है। लड़के से कैसे संबंधित है, लड़के से कैसे संबंधित है रानी, तो ये पूछा गया है रानी जो है उस लड़के से कैसे संबंधित है। देखिए तो ये इसके बहन की बेटी है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, भांजी बोलेंगे। तो देखिए भांजी शब्द तो यहाँ पे कहीं दिया नहीं गया, तो इसका मतलब आप भतीजी भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, भतीजी भी कह सकते हैं। तो भतीजी शब्द होगा या फिर दोस्तों हम भांजी भी कह देंगे। भांजी या भतीजी में देखिए कोई एक मौजूद है, तो यहाँ पे भतीजी शब्द मौजूद है, तो ये हमारा सी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, हमारा राइट बन जाएगा। 126 का दोस्तों हमारा सी इस क्वेश्चन का राइट बन गया। और आगे हम लोग देखेंगे 127 नंबर क्वेश्चन। 127 नंबर क्वेश्चन में देख लीजिए यहाँ पे दिया गया है कि श्वेता जो है कमला से किस प्रकार संबंधित है। हमको डायग्राम देख करके बताना है कि जो श्वेता होगी, देखिए श्वेता हमारी ये है, और श्वेता कमला से किस प्रकार संबंधित है। कमला हमारी यहाँ पे कहीं है, तो ये कमला है, तो क्वेश्चन में हमको कमला से किस प्रकार संबंधित है श्वेता, यहाँ पे कमला से किस प्रकार संबंधित है श्वेता, ये बात बतानी है। तो देख लीजिएगा। अब अगर हम देखें, देखिए श्वेता की माँ ये है, श्वेता की माँ कौन है, ये श्वेता की माँ है, और यमुना की बहन है, ये यमुना की बहन है, और यमुना की माँ कमला है, अर्थात कह लीजिएगा ये श्वेता की माँ की भी ये माँ हो जाएगी। श्वेता की जो ये माँ है तो ये भी इसकी माँ ये हो जाएगी कमला। तो एक प्रकार से ये कह लीजिएगा ये इसकी कमला, ये कमला की बेटी ये है, एक बेटी ये कमला की ये है और एक बेटी कमला की ये है, तो कमला की दो बेटियां हो गई। तो दूसरी वाली बेटी के मान लीजिए कि एक बेटी कौन है, श्वेता, तो ये इसकी कौन हो जाएंगी दोस्तों, ये नातिन हो जाएंगी। कौन हो जाएंगी, नातिन, या फिर आप पोती भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे आप पोती शब्द कह देंगे तो भी ठीक है, या फिर नातिन शब्द कह देंगे तो भी ठीक है। तो यानी कि ये देखा जाएगा ऑप्शन हमारा बी पे मौजूद है, तो 127 का हमारा बी के साथ ये क्वेश्चन राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखे लेंगे दोस्तों 127 के बाद दोस्तों 128 नंबर, और 128 नंबर में देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा गया है कि अंबिका की तरफ इशारा करते हुए ऋतुराज ने कहा इसके इकलौते भाई का बेटा मेरी पत्नी का भाई है। अंबिका और ऋतुराज में क्या संबंध है, ये बात यहाँ पे बताई गई है। तो देख लीजिएगा यहाँ पे कहा गया कि अंबिका की तरफ इशारा करते हुए ऋतुराज ने कहा, कौन कह रहा है दोस्तों, ऋतुराज कह रहा है। यहाँ पे पहले कहीं हम ऋतुराज लिख देते हैं, हमने लिख दिया दोस्तों ऋतुराज। देखिए ऋतुराज जो है किसकी तरफ इशारा करके कहता है, ऋतुराज जो है अंबिका की तरफ इशारा करते हुए ऋतुराज ने कहा।
ऋतुराज ने अंबिका की तरफ इशारा करते हुए कहा कि इसके इकलौते भाई का बेटा, यानी कि अंबिका के इकलौते भाई का बेटा मेरी पत्नी का भाई है। अब देखिए मेरी पत्नी, ऋतुराज कह रहा मेरी पत्नी का भाई है, तो यानी कि अगर हम यहाँ पे लिख दें किसकी, ऋतुराज की पत्नी पहले हम बना देते हैं। अब बात इस जगह पे पकड़िएगा क्वेश्चन को, बस यहीं से क्वेश्चन हल होगा हमारा। तो कहा गया है हम ऋतुराज की पत्नी बना देते हैं, यहाँ पे पत्नी लिख देते हैं। यहाँ पे देख लीजिए ऋतुराज की ये कौन है दोस्तों, पत्नी है। ऋतुराज की ये पत्नी हो गई, तो पत्नी का भाई, यहाँ पे हम पत्नी का भाई इस जगह पे बना देते हैं। ये तो हो गया दोस्तों हमारा, मान लीजिएगा ये हस्बैंड वाइफ हो गए इतने, ये हस्बैंड वाइफ जब हो जाएंगे और इसी के पत्नी का ये कौन हो जाएगा, भाई हो जाएगा, ठीक है। इसी की पत्नी का भाई कह रहा इस। अब अंबिका की तरफ इशारा करते हुए ऋतुराज ने कहा इसके इकलौते भाई, इसके इकलौते भाई का बेटा जो होगा, बेटा मेरी पत्नी का भाई है, यानी कि अब अंबिका कहीं ना कहीं ऊपर बनाया जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं अंबिका। यहाँ पे देख लीजिए हमने क्या लिख दिया दोस्तों, अंबिका लिख दिया। अगर अंबिका नहीं समझ में आ रहा तो चलिए इसको हम साफ करके फिर से लिख देते हैं। यहाँ पे हमने लिख दिया दोस्तों अंबिका, तो यहाँ पे देख लीजिएगा हमने लिख दिया अंबिका, यहाँ पे ये हो गया अंबिका। तो अंबिका की तरफ इशारा करते हुए ऋतुराज जो है, अंबिका की तरफ इशारा करते हुए ऋतुराज कहता है, ऋतुराज ने कहा इसके इकलौते भाई, यानी अंबिका का इकलौता भाई होगा। ये कौन सा है दोस्तों, यहाँ पे इकलौता शब्द लिख दीजिएगा, इकलौता भाई हो जाएगा, ठीक है। ये अंबिका का इकलौता भाई है, भाई है, भाई का बेटा, यानी कि इस भाई के बेटा कौन, ये बेटा हो जाएगा। ये भाई का क्या हो जाएगा दोस्तों, ये भाई का बेटा हो गया। भाई का बेटा मेरी पत्नी का भाई है, मेरी पत्नी का भाई है, मेरी पत्नी का भाई है, अर्थात ये इसी की, ये कौन हो जाएगी, ये इसी की पुत्री हो जाएगी, ये इसी की क्या हो जाएगी दोस्तों, पुत्री हो जाएगी, और ये इसी का बेटा हो जाएगा। अब देख लीजिएगा, तो कहा गया पत्नी का भाई है। अंबिका और ऋतुराज में क्या संबंध है, हम कहेंगे ऋतुराज में क्या संबंध है अंबिका से, ऋतुराज में क्या संबंध है अंबिका से, ये बात हमको यहाँ पे बतानी है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं, तो देखिए अंबिका ऋतुराज में क्या संबंध है, देखिए तो यहाँ पे हम कह देंगे अंबिका अभी ये नहीं बताया, इकलौता भाई है कहा गया है, तो इसका मतलब दोस्तों ये अंबिका कौन होगी, ये अंबिका कौन होगी, इस जगह पे ध्यान समझिएगा, ये लड़का नहीं होगा, ये क्या होगी, हमारी फीमेल होगी। और ये इकलौता भाई है, इकलौता अकेला ही भाई होगा। अगर इकलौता शब्द न लगा होता हो सकता फिर ये भी भाई ही होता, लेकिन इकलौता भाई कहा तो कहीं ना कहीं ये अंबिका कौन है, अंबिका हमारी लेडी है, एक प्रकार से लेडी यानी फीमेल कैंडिडेट है, तो इसी अंबिका का इकलौता भाई है, ठीक है। अब क्वेश्चन में कहा है कि अंबिका और ऋतुराज में क्या संबंध है, यानी कि ऋतुराज में ये ऋतुराज से अंबिका का क्या संबंध है, ऋतुराज से क्या संबंध है अंबिका का। जैसे तीर बनी है ऐसे ही तीर हमको बनानी है, ठीक है।
तो यहां से देखेंगे तो ये ऋतुराज का अंबिका से क्या संबंध हो जाएगा? तो देखिए ऋतुराज के ससुर ये हो जाएंगे, ये ऋतुराज के ससुर हो जाएंगे, और ससुर की ये कौन हो जाएगी? बहन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है, ये हो जाएगा ससुर की बहन। हम क्या लिख देंगे यहाँ पे? ससुर की यहाँ पे बहन। देखिए ये ऑप्शन हमारा मौजूद भी है, ससुर की बहन, तो यही हमारे इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? राइट आंसर, ससुर की बहन हमारा दिया गया डी ऑप्शन पे। तो 128 का दोस्तों हमारा डी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे हम लोग देखेंगे 128 का डी के साथ के बाद आगे देखेंगे 129 नंबर, और यहां से देख लीजिए दिया गया है क्वेश्चन में, इस पे कहा गया है तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए रोमी ने कहा कि मेरा कोई भाई या बहन नहीं है, लेकिन इस आदमी का पिता मेरे पिता का बेटा है, वह तस्वीर किसकी थी, ये बात हमको बतानी है। अब देखिए कहा कि तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए कौन कहता है दोस्तों? रोमी कहता है। कौन कहता है दोस्तों? रोमी कहता है। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं कहीं रोमी होगा, हमने ये रोमी बना दिया। तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए रोमी ने कहा, अब तस्वीर हो सकता है यहाँ नीचे हो, हो सकता है इसी के बराबर में हो सकता है ऊपर हो तस्वीर, ठीक है। तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए रोमी ने कहा कि मेरा कोई भाई बहन नहीं, रोमी अकेले ही है, ठीक है। मान लीजिए इसका ना तो कोई भाई है ना तो कोई बहन है, ये सिर्फ रोमी अकेले है, ठीक है। लेकिन इस आदमी का जो पिता होगा, पिता मेरे पिता का बेटा है, यानी कि इस आदमी का जो पिता होगा, यानी कि जो ये तस्वीर वाला आदमी है कह रहा है इस आदमी का पिता मेरे पिता का बेटा है, मेरे पिता का बेटा है। तो देख लीजिएगा इस आदमी का पिता, तो अगर तस्वीर वाले को हम नीचे रख दें, यहाँ पे देख लीजिएगा हमने तस्वीर वाले को नीचे रख दिया, तो कहा है ना इस आदमी का पिता, इस आदमी का पिता स्वयं रोमी हो जाएगा, यानी कि इसका पिता ये स्वयं रोमी हो जाएगा। इस आदमी का पिता मेरे पिता का बेटा है, यानी कि मेरे पिता, अब ये इसके पिता कौन हो जाएंगे? देखिए मेरे पिता का बेटा है, मेरे पिता, अब इसके पिता हो जाएंगे, ठीक है, इसके पिता का बेटा है, वह तस्वीर किसकी थी? तो यानी कि मेरे पिता का बेटा है, तो यानी कि इसके पिता का बेटा ये स्वयं हो जाएगा, इसके पिता का बेटा कौन हो जाएगा? ये स्वयं हो जाएगा, यानी कि इसके पिता का बेटा ये स्वयं हो गया। तो अब देखा जाए तो कहा गया कि वह तस्वीर किसकी थी, तो वह तस्वीर किसकी थी? रोमी के बेटे की थी, यानी कि हम कह देंगे रोमी के बेटे की तस्वीर थी, रोमी के बेटे की तस्वीर थी, रोमी के बेटे की तस्वीर थी। यहाँ पे हम लिख देंगे तस्वीर, ठीक है, रोमी के बेटे की तस्वीर थी दोस्तों। यहाँ पे हमारा ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा, यानी उसकी खुद की, उसके भतीजे की, उसकी बेटे की, तो उसके बेटे शब्द की हमारी क्या आ जाएगा, उसके बेटे की। 129 का हमारा बी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट। तो अब दोस्तों यहाँ पे हमारा 100 क्वेश्चन में दिया गया है कि 130 से लेकर के 132 तक के क्वेश्चनों को हमको जवाब देना है इसी डायग्राम के अकॉर्डिंग। यहाँ पे देख लीजिए दिया गया कि अजीत कुमार का पुत्र है, देखिए ये जो कुमार का पुत्र अजीत है, फिर आगे यहाँ पे देख लीजिए कहा गया अजीत कुमार का पुत्र है, कुमार की बहन सुस्मिता है, कुमार की बहन सुस्मिता है, और एक पुत्र दीपक है, इसका एक पुत्र यहाँ पे कहा गया है दीपक है, तो हाँ सुस्मिता का एक पुत्र दीपक है, सुस्मिता का एक पुत्र दीपक है। फिर और एक पुत्री हरिश्मा है, तो सुस्मिता की ही एक पुत्री हरिश्मा है, तो एक पुत्री हरिश्मा है। बाबू दीपक का मामा है, देखिए सुस्मिता का भाई ये बाबू है तो ये दीपक का मामा हो जाएगा। जैसा डायग्राम बना है बिल्कुल डायग्राम फिर बना है और सब कुछ बना है, तो हमको बस इस डायग्राम को देख करके हमको इस तीसरे 130 नंबर क्वेश्चन का जवाब देना है। यहाँ पे देखिए दिया गया था कि हरिश्मा बाबू से किस प्रकार संबंधित है। क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि हरिश्मा बाबू से किस प्रकार संबंधित है। देखिए हरिश्मा ये है और बाबू हमारा ये है, तो हम कहेंगे बाबू से किस प्रकार संबंधित है हरिश्मा, तो ये कहेंगे ये बाबू से किस प्रकार संबंधित है ये हरिश्मा। देखिए बाबू की बहन की बेटी है, तो बाबू की बहन की बेटी अर्थात इसकी कौन हो जाएगी, भांजी हो जाएगी। यहाँ पे भांजी हम लिख देंगे तो भी ठीक माना जाएगा, या फिर दोस्तों भतीजी लिख देंगे तो भी ठीक माना जाएगा। देखिए भांजी या भतीजी ऑप्शन हमारा बी पे मौजूद है, तो हमारा 130 का दोस्तों बी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे देख लेते हैं दोस्तों 130 के बाद दोस्तों 131 नंबर, और यहाँ पे भी देख लीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट लिखा था यहाँ पे, इसलिए मैंने इसको सही कर दिया है। और यहाँ से देख लीजिएगा, यहाँ पे अगला क्वेश्चन में यही फिर डायग्राम दिया गया है और क्वेश्चन में पूछा गया बाबू के कितने भतीजे और भांजे हैं। देखिए बाबू तो ये है, बाबू का देख लीजिएगा एक भतीजा यानी एक भांजा ये हो गया, और एक ये एक मतलब यहाँ पे बाबू का एक भांजा दीपक हो गया और एक भांजी हरिश्मा हो गई। और बाबू के ये बहन कुमार कौन है, कुमार इसका भाई है बाबू का, तो इसका बेटा ये भतीजा है, यानी कि ये भतीजा, तो कुल मिलाकर के भतीजा और भांजी मिलाकर कितने हो गए दोस्तों, 3। तो यहाँ पे 3 ऑप्शन हमारा दिया गया है दोस्तों सी पे, तो 131 का दोस्तों हमारा सी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे और यहाँ पे 132 नंबर क्वेश्चन और 132 नंबर क्वेश्चन को भी हमको इसी डायग्राम को देख करके इसका आंसर बताना है। और यहाँ से देख लीजिएगा दिया ये गया है कि अजीत दीपक से किस प्रकार संबंधित है। अजीत जो है कह रहा दीपक से किस प्रकार संबंधित है। ये जो अजीत है और दीपक कहाँ पे देख लीजिए, दीपक ये है, तो कह रहा है अजीत जो है यहाँ पे दीपक से किस प्रकार संबंधित है अजीत। तो देखिए दीपक से किस प्रकार संबंधित है अजीत, अगर यहाँ पे हम देखेंगे तो दीपक से किस प्रकार संबंधित है अजीत, तो देखिए दीपक जो है, दीपक ये है और अजीत ये है। देखिए ये दीपक और अजीत है, तो यहाँ पे अगर देखें तो अजीत जो है ये कुमार का बेटा है और कुमार की जो बहन सुस्मिता है उसका लड़का ये है, यानी कि अर्थात ये कहें ये अजीत की ये कौन हो जाएंगे दोस्तों, बुआ। ये अजीत की कौन बन जाएंगे दोस्तों, बुआ बन जाएंगी। तो ये अजीत की बुआ बन गई, तो बुआ का जो बेटा होगा यानी कि वो कौन होगा, एक प्रकार से भाई होगा। बुआ का जो ये होगा तो कौन होगा, भाई होगा। अब अब इसने पूछा ये है मतलब यहाँ अजीत दीपक से किस प्रकार संबंधित है, तो यहाँ पे दीपक से किस प्रकार संबंधित है अजीत, ये पूछा गया है। देखिए अब ये यानी कि दीपक की माँ कौन है, सुस्मिता, और सुस्मिता का भाई कौन है, कुमार, और कुमार का बेटा अजीत है। तो ये दीपक के कौन हो जाएंगे, अगर इनको देखेंगे तो ये दीपक के कौन हो जाएंगे, ये दीपक के मामा बन जाएंगे, ये दीपक के मामा बन जाएंगे। अब मामा का बेटा जो होता है भाई होता है, अर्थात ममेरा भाई। देखिए ममेरा भाई यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन पे मौजूद है। तो कुल मिलाकर के अगर यहाँ पे देखेंगे तो डी हमारे इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आगे देख लीजिए दोस्तों यहाँ पे हमारा 132 के बाद दोस्तों 133 नंबर क्वेश्चन, और 133 नंबर क्वेश्चन पे देख लीजिए यहाँ पे दिया गया है कि एक महिला की ओर संकेत कर मैंने कहा कि उसके भाई का एकमात्र पुत्र मेरी पत्नी का भाई है, महिला मुझसे किस प्रकार संबंधित है, महिला में मुझसे किस प्रकार संबंधित है, ये क्वेश्चन में यहाँ पे बताया गया है। ठीक है, देख लेते हैं। 133 नंबर क्वेश्चन पे यहाँ पे देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा है कि एक महिला की ओर संकेत कर मैंने कहा उसके भाई का एकमात्र पुत्र। तो मान लेते हैं यहाँ पे उसके भाई, मतलब मैंने कहा उसके भाई का एकमात्र पुत्र। तो चलिए यहाँ पे हम शब्द लिख लेते हैं मैंने क्या कहा है, मैंने कहा कि उसके भाई का एकमात्र पुत्र, किसके भाई का पुत्र, वही तस्वीर वाले एक महिला की ओर संकेत करते हुए, मान लीजिएगा ये तस्वीर वाली महिला यहाँ पे कहीं हम ऊपर बना लेते हैं, ये तस्वीर वाली कौन है दोस्तों, यहाँ पे महिला है। इसकी तरफ ये संकेत करके मैंने कहा कि इसका जो भाई होगा, इसका जो भाई है, यानी कि महिला की ओर संकेत कर मैंने कहा उसके भाई का एकमात्र पुत्र मेरी पत्नी का भाई है। इस महिला के तस्वीर वाली महिला के भाई का एकमात्र पुत्र, तो यहाँ पे देखेंगे इसका क्या हो जाएगा, एकमात्र पुत्र हो जाएगा। तो यहाँ पे मान लीजिएगा एकमात्र पुत्र हम लिख दिया, यहाँ पे क्या लिख दिया दोस्तों, पुत्र लिख दिया। अब यहाँ पे एकमात्र शब्द भी लिख देते हैं, एकमात्र, एकमात्र पुत्र हो जाएगा। ठीक है, इस तस्वीर वाले महिला के भाई का, यहाँ पे ये कौन है दोस्तों, ये भाई का एकमात्र पुत्र। तो यहाँ पे हमने एकमात्र पुत्र मेरी पत्नी का भाई है, यानी कि जो मैं हूँ, यानी मैंने जो बताया, मैंने मेरी पत्नी का, यहाँ पे मेरी पत्नी का ये कौन है, ये मेरी पत्नी का भाई है, ये मेरी पत्नी का भाई है। ठीक है, तो ये यहाँ से ये हस्बैंड वाइफ बन गए, ये हस्बैंड वाइफ बन गए, और मेरी पत्नी का ये भाई है, तो ये कौन हो जाएगा, भाई हो जाएगा, मेरी पत्नी का भाई है। महिला मुझसे किस प्रकार संबंधित है, ये जो महिला है, ये तस्वीर वाली महिला कि मुझसे किस प्रकार संबंधित है, देख लीजिएगा। यानी कि अगर हम देखें तो ये पत्नी के ये कौन हो जाएंगे दोस्तों, पिता हो जाएंगे। जब ये पुत्र इनके पुत्र है तो ये इनकी बहन है, तो यानी कि ये कौन हो जाएंगे, मेरी पत्नी के ये हो जाएंगे पिता हो जाएंगे, ये मेरी पत्नी के पिता हो जाएंगे, तो यानी कि मेरे कौन हो जाएंगे, मेरे हो जाएंगे दोस्तों ससुर हो जाएंगे, तो ये मेरे हो जाएंगे दोस्तों ससुर हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख दिया मेरे ससुर हो गए। अब ससुर की जो ये बहन है, ये तस्वीर वाली कौन हो जाएगी, ससुर की ये बहन होगी, ये ससुर की बहन होगी, ये इनकी क्या है, बहन है। तो यानी कि अब जब इनकी बहन है तो ये मेरी कौन होंगी। तो क्वेश्चन ने पूछा कि महिला मुझसे किस प्रकार संबंधित है। तो यहाँ पे महिला, यहाँ पे देखिए ससुर की बहन दिया गया, तो ये मेरे ससुर की बहन है, तो ससुर की बहन हमारा दिया गया ऑप्शन ए पे। तो 133 का हमारा ए के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 133 के बाद दोस्तों 134 नंबर और 134 नंबर क्वेश्चन पे देख लीजिए, यहाँ पे दिया गया है, कहा गया कि एक पुरुष की ओर संकेत कर एक महिला कहती है ये मेरे पति की पत्नी की पुत्री का भाई है, औरत उस पुरुष की क्या है, ये बात हमको यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे एक पुरुष की ओर संकेत कर एक महिला कहती है, <clears throat> तो एक महिला जो है एक पुरुष की तरफ संकेत करके कहती है, देख लीजिएगा, एक महिला जो है एक पुरुष की तरफ संकेत करके क्या कहती है, एक पुरुष की ओर संकेत कर एक महिला कहती है ये मेरे पति की पत्नी की पुत्री का भाई है, ये मेरे पति की, ये मेरे पति के, ये मेरे पति नहीं, इसने कहा कि ये मेरे पति की पत्नी, मेरे पति की पत्नी की पुत्री का भाई है, औरत उस पुरुष का क्या है। देख लीजिएगा, एक पुरुष जो है एक पुरुष की ओर संकेत कर एक महिला कहती है, मान लीजिएगा यहाँ पे कहीं महिला होगी और तस्वीर वाला पुरुष इधर ये होगा, ये पुरुष है, ये पुरुष है कौन, तस्वीर वाला, यहाँ पे हम तस्वीर वाला लिख देते हैं, ठीक है, तस्वीर वाला, यानी कि ये महिला इस तस्वीर वाले पुरुष की ओर संकेत करके क्या कहती है कि ये जो है ये मेरे पति की पत्नी, मेरे पति की पत्नी, यानी कि मेरे पति की पत्नी। अगर देखें तो कहा गया है कि एक पुरुष की ओर संकेत कर एक महिला कहती है, महिला क्या कहती है कि ये मेरे पति की पत्नी, मेरे पति की पत्नी की पुत्री का भाई है, पुत्री का भाई है, तो पुत्री का भाई है। तो यहाँ पे अगर हम कह दें मेरे पति की पत्नी, ये मेरे पति की पत्नी, तो यहाँ पे अगर हम मान लें यानी कि इसके पति, यानी कि यहाँ पे पुरुष वाला हो गया, तो यहाँ पे अगर हम मान लें पति मान लें, इस जगह पे देखिए पति मान लें, और इस पति की यहाँ पे हम कह दें पत्नी कह दें, क्या कह दें दोस्तों, इस जगह पे पत्नी कह दें, ये हो गया पति और ये हो गई पत्नी, ये पति हो गए, ये पत्नी हो गई। अब पत्नी की पुत्री यहाँ पे देख लेते हैं, ये पत्नी की पुत्री हो गई, पत्नी की पुत्री हो गई देखिए। <clears throat> और फिर आगे महिला कहती है कि ये मेरे पति की पत्नी की पुत्री, पति के पत्नी की पुत्री, यानी कि एक पुरुष की ओर संकेत कर एक महिला कहती है, ये पुरुष की ओर संकेत करके महिला कहती है कि ये जो है मेरे पति की पत्नी, मेरे पति की पत्नी, मेरे पति की पत्नी, ये महिला है, महिला जो है यानी कि <clears throat> कहती है मेरे पति की पत्नी, मेरे पति की पत्नी की पुत्री का भाई है, उनकी पुत्री का ये भाई है, मेरे पति की पत्नी, यानी कि ये स्वयं हो गई, ये महिला जो है ये स्वयं हो गई। यहाँ पे देख लीजिएगा इस जगह पे ये महिला कौन हो जाएगी, ये महिला स्वयं हो जाएगी, ये महिला यहाँ पे स्वयं हो जाएगी। देखिए ये महिला इस जगह पे ये महिला स्वयं हो गई, और ये महिला इस तस्वीर वाले इसको कहती है, इस तस्वीर वाले को कहती है कि मेरे पति की पत्नी, यानी मेरे पति की पत्नी मैं स्वयं हो गई, और पत्नी मेरे पति की पत्नी, पत्नी की पुत्री, यानी कि यहाँ पे कौन आ जाएगी, यानी कि इन मेरी ये महिला की पुत्री यानी मेरी पुत्री, पुत्री का ये भाई है, ये कौन है दोस्तों, ये भाई है इसका, ठीक है, ये भाई है। तो कहा गया है औरत पुरुष की क्या है, ये जो पुरुष की ये औरत क्या है, ये यहाँ पे बात बतानी है। तो देख लीजिएगा जब इसकी <clears throat> ये पति पत्नी है तो ये महिला की पुत्री हो गई, अब पुत्री का ये भाई, अर्थात जब ये पुत्री की माँ ये है तो ये पुरुष का भी, ये तस्वीर वाले की भी ये कौन हो जाएगी, ये महिला कौन हो जाएगी, माँ हो जाएगी। तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे माँ शब्द बन जाएगा। इसको आप ऐसा करिए, यहाँ से पूछा गया है क्वेश्चन में कि औरत का पुरुष, पुरुष क्या है औरत का, ये जो पुरुष जो है, पुरुष क्या है इस औरत का, यानी कि महिला का औरत का पुरुष से क्या संबंध है, यानी कि माँ का संबंध हो जाएगा। माँ शब्द यहाँ पे देख लीजिएगा हमारा कहाँ पे दिया गया है, बी ऑप्शन पे। तो 134 का दोस्तों हमारा बी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट बन जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों यहाँ पे आगे देखते हैं 134 के बाद दोस्तों 135 नंबर, और यहाँ से देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा गया है कि मोइज ने एक चित्र की ओर इशारा करते हुए कहा कि यह व्यक्ति मेरे माँ की एकमात्र बहू के पुत्र के नाना का एकमात्र बेटा है। यदि मोइज का कोई भाई ना हो, सिर्फ एक बहन को छोड़कर, तो उस चित्र में उल्लेखित व्यक्ति का मोइज से क्या संबंध है, ये बात यहाँ पे बतानी है। अब क्वेश्चन में जैसा कह रहा है उस प्रकार के अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं दोस्तों, डायग्राम बनाते हैं। देख लीजिए मोइज ने एक चित्र की ओर इशारा करते हुए कहा, मोइज जो है एक चित्र की ओर इशारा करते हुए कहता है। अब देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे कहीं मोइज बना लेते हैं, ये हो गया मोइज। अब चित्र अभी हम कहाँ बनाएंगे, मान लीजिए तस्वीर अभी कहाँ रखेंगे अभी हमको क्लियर नहीं है, आगे पढ़ लेते हैं। मोइज ने एक चित्र की ओर इशारा करते हुए कहा कि यह व्यक्ति जो है <clears throat> यह व्यक्ति जो है मेरी माँ की एकमात्र बहू, तो मेरी माँ, तो यहाँ पे सबसे पहले मोइज की माँ बना लेते हैं, मोइज की माँ हो गई, यानी कि मेरी मेरी माँ के एकमात्र बहू, एकमात्र बहू अर्थात मेरी पत्नी हो जाएगा। देख लीजिए मोइज की पत्नी हो जाएगी, ये मोइज की कौन हो जाएगी, मोइज की पत्नी हो जाएगी। एकमात्र बहू ये तो बनेगी, माँ की एकमात्र बहू यही बन जाएंगी। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं एकमात्र, आगे लिख देते हैं दोस्तों बहू, एकमात्र बहू यही बन जाएंगी। मोइज के माँ की एकमात्र बहू ये बन गई, मेरी पत्नी मोइज की पत्नी, ठीक है। पुत्र, हाँ, एकमात्र बहू के पुत्र, अब बहू के पुत्र यानी कि इनका पुत्र अर्थात मोइज का पुत्र, मोइज का पुत्र कहें चाहे इनके पत्नी का पुत्र कहें, ये इनका पुत्र हो गया। पुत्र के नाना का एकमात्र बेटा, अब देखिए पुत्र के नाना, अब यहाँ पे अगर हम मान लें तो यहाँ पे कहीं कौन होंगे, ये देखिए पुत्र की ये माँ हो गई, अब माँ की जो माँ होगी, देखिए माँ की जो यहाँ पे माँ होंगी और यहाँ पे इस माँ के जो यहाँ पे पिता होंगे, माँ के कौन होंगे दोस्तों, इस जगह पे पिता होंगे। ये पुत्र के कौन हो जाएंगे, ये पुत्र के नाना हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे ये दोस्तों, पुत्र के नाना हो जाएंगे। आगे देख लीजिएगा, नाना का एकमात्र बेटा, यहाँ पे अब इनका क्या होगा, एकमात्र बेटा होगा। मान लीजिए इस जगह पे क्या होगा, इस जगह पे यहाँ पे एकमात्र बेटा आ जाएगा इनका, नाना का एकमात्र ये बेटी हो जाएंगी। ये जो बहू बन के यहाँ पे आई हैं ये इनकी पुत्री होंगी और ये इनका बेटा है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं एकमात्र बेटा, लिख देते हैं एकमात्र, आगे लिख देते हैं दोस्तों बेटा, ठीक है, एकमात्र बेटा है। यदि मोइज का कोई भाई बहन ना हो, देख लीजिए मोइज का कोई भी भाई बहन ना हो एक बहन को छोड़कर, यानी कि अर्थात मोइज की एक बहन है, तो यहाँ पे मान लेते हैं मोइज की एक बहन है, यहाँ पे हम लिख दिया दोस्तों क्या, बहन लिख दिया। मान लीजिएगा मोइज की एक यहाँ पे केवल एक बहन है और कोई भाई बहन नहीं है, यानी कि कोई भाई, मोइज का कोई भाई ना हो, सिर्फ एक बहन को छोड़ करके, ठीक है। उस चित्र में उल्लेखित व्यक्ति का मोइज से क्या संबंध है। मोइज ने एक चित्र की ओर इशारा करते हुए कहा कि यह व्यक्ति मेरे माँ की एकमात्र बहू के पुत्र का नाना का एकमात्र बेटा है। तो यानी कि मोइज जो कह रहा है, मोइज जो कह रहा है इसके बारे की बात कर रहा है, यानी कि यही तस्वीर वाला व्यक्ति हो जाएगा दोस्तों, यही तस्वीर वाला व्यक्ति हमारा क्या बनेगा, ये तस्वीर वाला व्यक्ति बन जाएगा, यानी कि मोइज इसकी बात कर रहा है। तो ये कौन हो जाएगा मोइज का। अब ये देख लीजिए कहा क्या गया, व्यक्ति का मोइज से क्या संबंध है। व्यक्ति का कहा गया कि मोइज से क्या संबंध है, मोइज से क्या संबंध हो जाएगा इस व्यक्ति का। देखिए पत्नी का ये एक प्रकार से क्या हो जाएगा, ये पत्नी का हमारा भाई बनेगा जाकर के। जब पत्नी का भाई बनेगा तो जो पत्नी का भाई होता है वो क्या हो जाएगा हमारा, वो हो जाएगा साला हो जाएगा। तो साला शब्द यहाँ पे देख लीजिए कहाँ पे दिया गया, डी ऑप्शन पे। तो 135 का हमारा डी के साथ एक क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। होप सो दोस्तों आपको अभी तक मेरे द्वारा बताए गए सारे क्वेश्चन अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। फिर भी दोस्तों आपको मैं बता दूं कि यदि किसी भी क्वेश्चन में किसी प्रकार का कोई कोई डाउट या डाउट बच रहा हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं, या फिर दोस्तों आप हमारे WhatsApp channel, Telegram channel, WhatsApp group से जुड़ सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं। और दोस्तों अपने किसी भी प्रकार के डाउट या डाउट को भेज करके उसका सोल्यूशन भी प्राप्त कर सकते हैं। साथ में दोस्तों आपको इन सभी प्रकार का पीडीएफ वगैरह भी प्राप्त हो जाएगा। और दोस्तों यदि आपको कोई राय या सुझाव देना हो तो आप अपनी राय और सुझाव हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं 135 के बाद दोस्तों 136 नंबर क्वेश्चन, और 136 नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे देख लीजिए दिया ये गया है कि सैम रोजी का पति है। सैम जो है दोस्तों क्या बता दिया गया, रोजी का पति है। जेनी रीता और रोजी की माँ है। वाज रीता का पिता है। वाज सैम का क्या लगता है, ये यहाँ पे बात बतानी है। तो देख लेते हैं यहाँ पे सबसे पहले कहा गया सैम जो है रोजी का पति है। जो सैम होगा वो रोजी का कौन हो जाएगा, पति हो जाएगा। देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम कहें रोजी बना लेते हैं। और रोजी के पति का नाम क्या दोस्तों बता दिया गया, रोजी का पति कौन है दोस्तों, सैम है। हमने यहाँ पे लिख दिया दोस्तों सैम। ये दोस्तों कौन है यहाँ पे, रोजी का ये पति है, ठीक है। अब ये पति है तो ये पत्नी हो जाएगी दोस्तों। यहाँ पे देख लेते हैं ये पत्नी हो गया, तो यानी कि इनका एक प्रकार से कह लीजिएगा ये पेयर बन गया हस्बैंड वाइफ का। ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। रोजी का पति सैम हो जाएगा और इनकी सैम की पत्नी रोजी हो जाएगी। अब कहा गया कि जेनी जो है रीता और रोजी की माँ है। जेनी जो होगी, जेनी जहां कहीं भी जेनी बनेगी वो रोजी और रीता की माँ हो जाएगी। देखिए रोजी की माँ कौन बन जाएगी, रोजी की माँ और रीता की माँ कौन है दोस्तों, यहाँ पे जेनी है। जेनी ये कहा है ना, देखिए जेनी जो है रीता और रोजी की माँ है, तो इधर कहीं ना कहीं हम रीता इधर बना देते हैं दोस्तों, रीता इधर ही बना देते हैं, तो इसकी भी ये कौन हो जाएगी दोस्तों, ये माँ हो जाएगी, यहाँ भी माँ और इसकी भी माँ हो जाएगी, ठीक है, इसकी भी माँ हो गई। अब आगे देख लेते हैं, माँ है, वाज रीता का पिता है। वाज जो होगा रीता का पिता है। देखिए यहाँ पे हम मान लेते हैं इस जगह पे वाज होगा, ये जो वाज है वो कौन हो जाएगा, रीता का पिता हो जाएगा। इस जगह पे हम रीता का पिता कह लेते हैं, यानी कि ये पिता है और ये इसकी माँ है, तो ये इनका बन जाएगा एक पेयर बन जाएगा हस्बैंड वाइफ का। यहाँ पे देख लीजिए हमने हस्बैंड वाइफ का पेयर बना दिया। फिर कहा गया कि वाज जो है सैम का क्या लगता है, ये जो वाज है सैम का क्या लगता है वाज, ये हमको बात बतानी है। सैम का क्या लगता है वाज, देखिए सैम का, ये सैम का क्या लगेगा वाज, ये वाज हमारा यहाँ पे है, ये पूछा गया है सैम का क्या लगता है वाज, ये वाज हो जाएगा। अब देख लीजिएगा, अब यहाँ पे देखें तो सैम की जो पत्नी है रोजी, और रोजी की मम्मी यहाँ पे जेनी है, और रोजी के ही पापा वाज हो जाएंगे। तो जब इनकी बेटी वाज और जेनी की बेटी रोजी है और रोजी का जो ये पति होगा, तो यानी कि ये इसके कौन हो जाएंगे सैम के, ये इनके सैम की पत्नी के पापा कौन होंगे, इसके ससुर हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे दोस्तों, ससुर। तो ससुर शब्द हमारा यहाँ पे देख लीजिए क्या दिया गया है, यहाँ पे ससुर शब्द दिया गया है बी पे। तो 136 का दोस्तों हमारा बी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे देख लीजिएगा 136 के बाद दोस्तों 137 नंबर, और 137 नंबर क्वेश्चन पे यहाँ पे देख लीजिए दिया गया है। इस पे कहा गया है कि एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए एक महिला ने कहा यह मेरे दादाजी के इकलौते बेटे का बेटा है। तस्वीर का व्यक्ति उस महिला का क्या लगता है, ये बात यहाँ पे बतानी है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए महिला ने कहा, मान लीजिएगा यहाँ पे कहीं महिला होगी और तस्वीर की तरफ इशारा करेगी, हो सकता है तस्वीर ऊपर हो, बीच में हो या नीचे हो, किस पीढ़ी में होगी अभी हमको क्लियर नहीं है। आगे देख लेते हैं। फिर कहा है तस्वीर की ओर इशारा करते हुए एक महिला ने कहा यह मेरे दादाजी के इकलौते बेटे का बेटा है। मेरे दादाजी, देखिए यानी कि इस महिला के दादाजी, दादाजी कौन होंगे, देखिए ध्यान से समझिएगा, इस महिला के जो पिता होंगे, इस महिला के जो पिता होंगे, पिता के जो पिता होंगे वो कौन होंगे दोस्तों, इस महिला के दादा हो जाएंगे, इस महिला के दादा हो जाएंगे। यहाँ पे हम लिख दिया दादा। अब देखिए मेरे दादाजी के इकलौते बेटे का बेटा है, देखिए इकलौते बेटे यानी कि देख लीजिए कहने का मतलब यहाँ पे इकलौता बेटा हो जाएगा, इकलौता यहाँ पे लिख दीजिएगा इकलौता बेटा, यानी कि इकलौता बेटा हो गया। इकलौते बेटे का यहाँ पे कहा गया है बेटा है, तो यहाँ पे देख लीजिए इसका यहाँ पे इकलौता बेटा हो जाएगा, इकलौते बेटे का बेटा है, यहाँ पे इसका यानी कि बेटा हो जाएगा। अब जब इसका बेटा हो जाएगा तो देखिए ये कौन बन गया दोस्तों, बेटा बन गया। तो अब कहा गया तस्वीर का व्यक्ति उस महिला का क्या लगता है, यानी कि ये जो महिला है ये तस्वीर का व्यक्ति, हम कहेंगे महिला का क्या लगता है, ये महिला का क्या लगता है, तस्वीर वाला बेटा, यही तस्वीर वाला व्यक्ति हो जाएगा। यहाँ पे हम लिख देंगे तस्वीर। तो समझ जाइएगा कि ये महिला का ये तस्वीर वाला व्यक्ति क्या लगेगा, ये बात हमको बतानी है। तो देखिए जब महिला के ये पिता है और पिता का ही ये बेटा है, तो यानी कि ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, ये महिला का कौन लगेगा, भाई लगेगा। कौन लगेगा दोस्तों, भाई। तो भाई शब्द यहाँ पे हमारा देख लीजिए कहाँ पे दिया गया है, भाई शब्द हमारा डी पे दिया गया है। तो 137 का हमारा डी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे दोस्तों 137 के बाद दोस्तों 138 नंबर क्वेश्चन, और 138 नंबर क्वेश्चन में देख लीजिए यहाँ पे दिया गया, कहा गया कि जोशी ने चित्रा से कहा तुम्हारी पुत्री के पिता मेरे भाई के पुत्र हैं, चित्रा की पुत्री का जोशी के भाई से क्या रिश्ता है, ये बात यहाँ पे बतानी है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे सबसे पहले क्वेश्चन में कहा कि जोशी ने चित्रा से कहा। अब कौन कह रहा है दोस्तों, जोशी। जोशी नाम का कोई व्यक्ति होगा वो चित्रा से कहता है। तो देख लीजिएगा चित्रा से क्या कहता है, तो जोशी मान लेते हैं यहाँ पे कहीं जोशी होगा, हम यहाँ पे जोशी मान लेते हैं। यहाँ पे हमने लिख दिया क्या दोस्तों, जोशी लिख दिया। अब कहा जोशी ने चित्रा से कहा, अब चित्रा कहाँ पे रखी जाएगी, ऊपर नीचे बीच में, कहाँ पे भी क्लियर नहीं है, किस पीढ़ी के अकॉर्डिंग जाएगी, यानी हमारे ऊपर पीढ़ी में जाएगी कि हमारे नीचे पीढ़ी में आएगी कि हमारी पीढ़ी पे ही आएगी। जोशी ने चित्रा से कहा तुम्हारी पुत्री, जोशी ने चित्रा से कहा तुम्हारी पुत्री के पिता मेरे भाई के पुत्र हैं।
मेरे भाई के पुत्र हैं। यानी कि अगर यहाँ पे देखें तो जोशी के भाई के पुत्र हैं, तो देखिए हम यहाँ पे जोशी का सबसे पहले बना देते हैं भाई, हमने यहाँ पे लिख दिया दोस्तों भाई, भाई के पुत्र हैं, यहाँ पे हमने लिख दिया भाई के पुत्र बना दिया। अब देखिए फिर से क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। जोशी ने चित्रा से कहा कि तुम्हारी पुत्री के पिता, यानी कि जोशी ने चित्रा से कहा, जोशी जो है चित्रा से क्या कहती है, कहती कि तुम्हारे पुत्री के पिता, यानी कि चित्रा के पुत्र, तुम्हारी पुत्री के पिता, जोशी चित्रा से कहती कि तुम्हारी पुत्री, यानी कि चित्रा की पुत्री के पिता जो होंगे, चित्रा के पुत्री के जो पिता हाँ, चित्रा के पुत्री के पिता मेरे भाई के पुत्र हैं, मेरे भाई के पुत्र हैं, मेरे भाई के पुत्र हैं। तो यहाँ पे मेरे भाई के ये क्या हो जाएंगे दोस्तों, पुत्र हो जाएंगे, यानी कि मेरे भाई के पुत्र हो जाएंगे। अब यहाँ पे जब ये पुत्र हो जाएंगे तो ये कौन कहा है, जोशी ने चित्रा से कहा है कि तुम्हारी पुत्री के पिता जो होंगे, तुम्हारी जो पुत्री के पिता होंगे वो मेरे भाई के पुत्र होंगे। यानी कि इस जगह पे तुम्हारे चित्रा ने कहा तुम्हारी पुत्री के पिता, यानी कि चित्रा, या इस जगह पे मान लेते हैं कहीं पे चित्रा होगी, इस जगह पे क्या मान लेते हैं, इस जगह पे चित्रा होगी, ये चित्रा है, और चित्रा की इस जगह पे कौन होगी, चित्रा की पुत्री होगी, यानी कि इस जगह पे चित्रा की पुत्री होगी। तुम्हारी पुत्री के पिता, तुम्हारे पुत्री के पिता, देखिए अब यहाँ पे हम इस चित्रा के पुत्री के पिता बना देते हैं, किसको, इसको बना देते हैं। ये कौन हो जाएंगे, ये चित्रा के पुत्री के पिता हो जाएंगे। देखिए चित्रा के पुत्री के पिता हो जाएंगे, ये पिता हो गए और ये माँ हो गई। तो यानी कि देखा जाए तो इनका एक हस्बैंड वाइफ का ये क्या बन गया दोस्तों, पेयर बन गया। ठीक है, अब क्वेश्चन में पढ़ लीजिए पूरा। कहा गया कि तुम्हारी पुत्री के पिता, यानी चित्रा के पुत्री के पिता, पिता जो चित्रा, ये देखिए चित्रा हो गई, चित्रा के पुत्री के ये हो गए पिता, पिता मेरे भाई के पुत्र, मेरे भाई के पुत्र हैं, जोशी के भाई के पुत्र हैं। ठीक है, जोशी के भाई के पुत्र हो गए। तो अब कहा गया है चित्रा की पुत्री का, देखिए चित्रा की जो ये पुत्री है का जोशी के भाई से, जोशी के भाई से क्या रिश्ता है, जोशी के भाई से क्या रिश्ता है। हम कहेंगे जोशी के भाई से क्या रिश्ता है चित्रा की पुत्री का, जोशी के भाई से क्या रिश्ता है दोस्तों चित्रा की पुत्री का, ये बात बताना है। देखिए यानी कि ये जो ये चित्रा और ये हैं, ये इस पुत्री के, यानी कि जोशी ने चित्रा से कहा, चित्रा की जो बिटिया है दोस्तों ये इनके मम्मी और ये पापा हो जाएंगे। अब पापा के जो ये कौन हो जाएंगे, ये पापा के पापा हैं दोस्तों, तो ये कौन हो जाएंगे, यानी इनकी ये हो जाएगी, यानी कि इनके बेटे की बेटी, यानी क्या हो जाएगी, इनकी पोती हो जाएगी। इनके बेटा है ये, अब बेटे की जो ये बेटी है इनकी क्या हो जाएगी दोस्तों, पोती हो जाएगी। पोती शब्द यहाँ पे देख लीजिएगा दिया गया है, पुत्री का भाई से क्या है, जोशी ने चित्रा से कहा तुम्हारी पुत्री के पिता मेरे भाई के पुत्र हैं, चित्रा की पुत्री का जोशी के भाई से क्या संबंध है। तो यहाँ पे पोता शब्द हमारा क्या हो जाएगा, पोती शब्द हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर। यानी कि अगर यहाँ पे देखें चित्रा की पुत्री का जोशी के भाई से क्या संबंध है, जोशी के भाई से क्या संबंध है चित्रा की पुत्री का, तो अगर यहां से देखेंगे दोस्तों तो हो जाएगा हमारा दादा हो जाएगा, पोती तो होगा नहीं, यहाँ पे ये गलत दिया गया है, ठीक है ना। यहाँ पे आप ऐसा करिएगा, इस जगह पे आप ऐसा करिएगा, यहां से पुत्री से पूछ लीजिएगा, ये यहां से अगर आप ऐसा कर दीजिएगा दोस्तों, देख लीजिएगा इस जगह पे हम ऐसा कर देंगे, यहां से यहां पूछा गया है तो ये पुत्री कौन हो जाएंगे, ये इनके हो जाएंगे दादा हो जाएंगे। दादा शब्द हमारा दिया गया है दोस्तों यहाँ पे सी पे, तो 138 का हमारा सी के साथ एक क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे देखेंगे दोस्तों 138 के बाद दोस्तों 139 नंबर क्वेश्चन, और 139 नंबर में देख लीजिए दिया गया है, इस पे कहा गया कि एक महिला किसी व्यक्ति का परिचय कराते हुए कहती है उनके भाई के पिता मेरे दादा या नाना के इकलौते पुत्र हैं, महिला का उस व्यक्ति से क्या रिश्ता है, ये बात यहाँ पे बतानी है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए कि इसने ये कहा है कि एक महिला किसी व्यक्ति का परिचय कराते हुए कहती है, महिला परिचय कराते हुए कहती है, तो यहाँ पे मान लीजिए कहीं पे महिला होगी, हमने महिला मान लिया। एक महिला किसी व्यक्ति का परिचय कराते हुए कहती है कि उनके भाई के पिता, यानी कि जो तस्वीर वाले व्यक्ति हैं, एक महिला किसी व्यक्ति का परिचय कराते हुए कहती है कि उनके भाई के पिता मेरे दादा या नाना के इकलौते पुत्र हैं, यानी कि मेरे दादा या नाना, यानी कि कह लीजिएगा ये जो महिला है, तो यानी कि यहाँ पे महिला के जो यहाँ पे कहा गया कि एक महिला किसी व्यक्ति का परिचय कराते हुए कहती है उनके भाई के पिता मेरे दादा, यानी कि उनके भाई के पिता, यानी कि ये जो व्यक्ति होगा, मान लीजिए तस्वीर वाला व्यक्ति, यहाँ पे हम लिख देते हैं तस्वीर व्यक्ति लिख देते हैं, ठीक है, तो आपके समझ में आ जाएगा। तो ये यहाँ पे मान लीजिए तस्वीर वाला ये व्यक्ति हो गया। एक महिला किसी व्यक्ति का परिचय कराते हुए कहती है कि उनके भाई के पिता, देखिए तस्वीर वाला जो व्यक्ति होगा इसके भाई के पिता, यहाँ पे देख लीजिएगा इसके भाई के पिता, उनके भाई के पिता मेरे दादा या नाना के इकलौते पुत्र हैं। मेरे दादा या नाना, मान लीजिएगा यहाँ पे दादा या नाना होंगे, यहाँ पे दादा होंगे या फिर नाना होंगे, ठीक है, यहाँ पे दादा या नाना के इकलौते पुत्र हैं, यानी कि यहाँ पे दादा या नाना के कौन हो जाएंगे दोस्तों, ये इकलौते पुत्र हो जाएंगे, यानी कि इकलौते पुत्र इनके ये क्या कौन हो जाएंगे, ये इकलौते पुत्र हो जाएंगे। यहाँ पे हम लिख दिया दोस्तों इकलौते और आगे लिख दिया दोस्तों पुत्र लिख दिया, इकलौते पुत्र हो जाएंगे। यहाँ पे देख लीजिए कौन हो जाएंगे दोस्तों, ये हमारे दादा या नाना के इकलौते पुत्र बन जाएंगे। यहाँ पे हमने इकलौता पुत्र बना दिया। अब आगे दोस्तों देख लीजिएगा यहाँ पे क्या हो जाएगा। अब क्वेश्चन ने पूछा इकलौते पुत्र है, महिला का उस व्यक्ति से क्या संबंध है। ये जो महिला है ये तस्वीर वाले व्यक्ति से क्या संबंध है, ये यहाँ पे हमको बताना है। यानी कि इस तस्वीर वाले व्यक्ति से इस महिला का क्या संबंध है। अगर देखेंगे तो देख लीजिएगा यहाँ पे ये जब मान लीजिएगा ये दादा या नाना होंगे, इनके इकलौते पुत्र ये हैं, इनका जो पुत्र ये हो जाएगा ये, और इनका जो ये हो जाएगा भाई हो जाएगा, ये तो भाई था, ये भी भाई हो जाएगा, और ये इनकी क्या हो जाएगी, बहन हो जाएगी दोस्तों। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये बहन का रिश्ता बन जाएगा दोस्तों। बहन शब्द हमारा देख लीजिए दिया गया सी पे, तो 139 का हमारा सी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट बन जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे दोस्तों 139 के बाद दोस्तों 140 नंबर, और 140 नंबर क्वेश्चन पे यहाँ पे देख लीजिए दिया गया है कि एक व्यक्ति एक महिला को उसके चाचा के पिता की बेटी बताता है, उसके चाचा का एक ही भाई है, वह महिला उस पुरुष की डाट डाट है। ये बात हमको बतानी है। यहां से देख लीजिएगा, इस पे कहा गया कि एक व्यक्ति एक महिला को उसके चाचा के पिता की बेटी बताता है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा एक व्यक्ति जो हो जाएगा, एक व्यक्ति एक महिला को, यहाँ पे मान लीजिएगा व्यक्ति होगा, हमने यहाँ पे व्यक्ति रख दिया, एक व्यक्ति एक महिला को उसके चाचा के पिता, अब देखिए एक महिला को उसके चाचा के पिता, देख लीजिएगा इसके चाचा के पिता, तो महिला के कहीं मान लीजिएगा महिला के ये ऊपर जाएंगे तो ये कौन मिल जाएंगे, ये ऊपर हो जाएंगे चाचा हो जाएंगे। यही कहा एक व्यक्ति जो है, एक व्यक्ति एक महिला को उसके चाचा, यानी कि महिला के चाचा नहीं, एक व्यक्ति जो है यहाँ पे कहा गया है एक व्यक्ति जो है एक महिला को उसके चाचा के पिता, चाचा के पिता, तो यहाँ पे मान लीजिए चाचा के पिता ये हो जाएंगे, चाचा के पिता की बेटी बताता है, चाचा के पिता की कौन बताता है यहाँ पे, बेटी बताता है। यहाँ पे देख लीजिएगा ये जो महिला को है बेटी बताता है। एक व्यक्ति कहता है एक महिला को उसके चाचा के पिता की बेटी बताता है, उसके चाचा के पिता की यहाँ पे बेटी बताता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये जो हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे ये अगर यहाँ पे देखें चाचा यहाँ पे हो जाएंगे तो यानी कि इस व्यक्ति के पिता यहाँ पे कहीं होंगे, पिता यहाँ पे होंगे, ठीक है। तभी ये पिता का कौन हो जाएगा, ये पिता का भाई हो जाएगा, तभी तो ये चाचा बना है आकर के, ठीक है। अब इनके जो पिता हो जाएंगे ये, और ये इनकी बेटी है, तो इसका मतलब ये इनकी कौन हो जाएगी दोस्तों, ये बहन हो जाएगी। यही महिला है तस्वीर वाली, मान लीजिए कि यही महिला के बारे में बात कर रहा है, ठीक है ना। ये महिला उसके चाचा के पिता की बेटी बताता है, तो उसके चाचा का एक ही भाई है, तो देखिए चाचा का ये एक ही भाई हो जाएगा, ये चाचा का मात्र एक भाई हो जाएगा, ये एक ही भाई है, चाचा का एक ही भाई है। वह महिला उस पुरुष की क्या है, ये जो महिला है कहा गया है, ये जो महिला है इस व्यक्ति वाले इसकी पुरुष की कौन हो जाएगी, ये बात बताना है। यानी कि पुरुष की क्या है ये महिला, ये जो पुरुष है इस पुरुष की ये महिला कौन हो जाएगी। देखिए जब इस व्यक्ति के पिता ये हैं, चाचा ये हैं, और चाचा और पिता की बहन ये है, तो ये कौन हो जाएगी दोस्तों, ये हो जाएगी दोस्तों बुआ बन जाएगी। क्या बन जाएगी दोस्तों, बुआ। तो बुआ शब्द हमारा यहाँ पे देख लीजिए दिया गया है बी पे, तो 140 का दोस्तों हमारा यहाँ पे बी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट बन जाएगा 140 का बी। और अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे देख लीजिए देखते हैं 141 नंबर, और 141 नंबर क्वेश्चन पे देख लीजिए दिया गया है कि अनीता की माँ का भाई बीना के पिता के पिता का बेटा है, बीना के दादा के दो बेटा और एक बेटी है, अनीता की माँ बीना से कैसे संबंधित है, ये बात यहाँ से बतानी है। सबसे पहले इसने कहा अनीता की माँ का भाई बीना के पिता, देखिए सबसे पहले हम अनीता की माँ, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं पहले कहीं अनीता, ये हमारा हो गया अनीता। अब अनीता की माँ कहा गया तो हमने यहाँ पे बना दिया अनीता की माँ बना दिया, ठीक है। अब अनीता की माँ का भाई, अब यहाँ पे मान लीजिएगा अनीता की जो ये माँ का भाई हो जाएगा, यहाँ पे हमने अनीता की माँ का भाई बना दिया। अनीता के माँ का भाई बीना के पिता के पिता का बेटा है। अनीता के माँ का जो भाई होगा, ये जो माँ का भाई है, अनीता के माँ का भाई हो जाएगा जो, वो कहा है क्वेश्चन में कि वो जो होगा बीना के पिता। अब देखिए बीना कहीं होंगी, बीना के पिता के पिता, बीना के पिता के पिता का बेटा है। तो इसका मतलब दोस्तों हम क्या करें, यहाँ पे कहीं हम बीना बना लेते हैं। मान लीजिएगा इस जगह पे हम बीना बना लें, बीना, बीना के पिता, यहाँ पे बीना के पिता हमने ये बना दिया, बीना के पिता का पिता, यहाँ पे देख लीजिए इनका पिता का बेटा है दोस्तों, ये कौन हो जाएगा इनका, ये बेटा हो जाएगा, ये बेटा हो जाएगा, ऐसे कहा है बीना के पिता, तो बीना के पिता के पिता के पिता का बेटा है तो का बेटा हो गया। अब बीना के दादा के दो बेटे हैं, देखिए अब ये बीना के ये कौन हो जाएंगे, ये बीना के दादा बन जाएंगे, ये बीना के कौन बन गए, दादा बन गए। इनके कहा गया है दो बेटे हैं, तो देखिए पहले नंबर का बेटा तो हमारा ये हो जाएगा मान लीजिएगा, और दूसरे नंबर का बेटा हमारा ये हो जाएगा, इनके दो बेटे हो गए, ठीक है। इनके बीना के दादा के दो बेटे हो गए, ठीक है, दो बेटे और एक बेटी है, तो इसका मतलब ये इनकी क्या हो जाएगी दोस्तों, ये इनकी बेटी हो जाएगी, ये इनकी बेटी हो गई, बेटी है। तो अनीता की माँ बीना से कैसे संबंधित है, यानी कि हम कह देंगे बीना से कैसे संबंधित है अनीता की माँ, ये यहाँ पे बात बतानी है। तो यहाँ पे देखेंगे अनीता की जो माँ ये है, तो बीना से कैसे संबंधित है, ये देख लीजिएगा, बीना से कैसे संबंधित है, ये बात यहाँ से हमको बतानी है। देखिए बीना के जो ये पिता हो जाएंगे, यानी कि पिता के जो पिता, देखिए इन्हीं के दो ये बच्चे हैं और एक बेटी है, यानी कि ये आपस में क्या हो जाएंगे, ये इनका बीना के पिता का ये भाई है और ये बहन हो जाएंगी, बीना के पिता के ही ये बहन हो जाएंगे। पिता की बहन को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, बुआ बोलते हैं। क्या बोलेंगे पिता की बहन को, बुआ। तो बुआ शब्द हमारा यहाँ पे देख लीजिए दिया गया सी पे, तो 141 का हमारा सी के साथ एक क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 141 के बाद दोस्तों 142 नंबर, और 142 नंबर क्वेश्चन पे देख लीजिए दिया गया है कि एक तस्वीर को देखकर पुष्पा ने कहा इस आदमी की पत्नी लक्ष्मी मेरी बेटी की बुआ की मां है। पुष्पा लक्ष्मी से कैसे संबंधित है, ये बात हमको यहाँ पे बतानी है। तो यहाँ पे देख लीजिए कहा है कि एक तस्वीर को देखकर पुष्पा ने कहा, एक तस्वीर को देखकर पुष्पा ने कहा, तो देख लीजिएगा सबसे पहले हम यहाँ पे कहीं पुष्पा बिठा देते हैं और पुष्पा जो है एक तस्वीर को देख करके क्या कहती है देख लीजिएगा। यहाँ पे हम पहले कहीं बना लेते हैं पुष्पा, यहाँ पे मान लीजिएगा ये पुष्पा है। एक तस्वीर को देखकर पुष्पा ने कहा, अब तस्वीर कहाँ अभी हमको क्लियर नहीं है, ठीक है। कहा है कि इस आदमी की पत्नी लक्ष्मी मेरी बेटी की बुआ की माँ है। मेरी बेटी यानी कि पुष्पा की बेटी, तो चलिए हम पुष्पा की बेटी बना देते हैं। पुष्पा की बेटी, देखिए मेरी बेटी की बुआ, तो बुआ की माँ है। बुआ की कौन है दोस्तों, माँ है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो पुष्पा के यानी कि बुआ, पुष्पा की बुआ कौन होंगी, देखिए पहले, यानी कि पुष्पा की बेटी की बुआ कौन होंगी, पुष्पा की बेटी की जो बुआ होंगी, देखिए पुष्पा के जो ये पति होंगे, ये पुष्पा के पति हैं और ये खुद पुष्पा है, तो इनका तो ये कॉम्बिनेशन बन गया हस्बैंड वाइफ का। अब जो ये पति की जो पत्नी मतलब बहन होंगी, ये पति की जो बहन होंगी, ये कौन होंगी दोस्तों, बहन होंगी। यही जाके ये पुष्पा की बेटी की कौन बन जाएंगी, ये बन जाएंगी पुष्पा की बेटी की बुआ बन जाएंगी। क्या बन जाएंगी दोस्तों, ये बन जाएंगी पुष्पा की बेटी की बुआ बन। अब आगे अगर देखेंगे तो यहाँ पे कहा है कि एक तस्वीर को देखकर पुष्पा ने कहा कि इस आदमी की पत्नी जो लक्ष्मी है मेरी बेटी की बुआ की माँ है। देखिए मेरी बेटी की बुआ ये है, इनकी माँ है कहा है, तो इनकी जो ये माँ हो जाएंगी, इन्हीं का नाम दोस्तों क्या है, इन्हीं का नाम लक्ष्मी है, ठीक है, इन्हीं का नाम लक्ष्मी है, मेरी बेटी की बुआ की माँ है, ठीक है। पुष्पा लक्ष्मी से कैसे संबंधित है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तस्वीर वाले बात की, तो कहा एक तस्वीर को देखकर पुष्पा ने कहा इस आदमी की पत्नी लक्ष्मी मेरी बेटी की बुआ की माँ है, पुष्पा लक्ष्मी से कैसे संबंधित है। ये जो पुष्पा है, पुष्पा कहाँ पे देख लीजिएगा, ये पुष्पा जो है लक्ष्मी से कैसे संबंधित है। देखिए ये लक्ष्मी की ये कौन हो जाएंगी, ये लक्ष्मी की हो जाएंगी बेटी हो जाएंगी, ये लक्ष्मी की बेटी हो गई। अब बेटी के बाद ये जो बेटी ये तो इनकी बहन हुई है ना, यहाँ पे इनकी ये बहन हुई है, तो यानी कि ये लक्ष्मी के क्या हो जाएंगे, ये लक्ष्मी के बेटा हो जाएगा, ये लक्ष्मी का क्या हो जाएगा, बेटा हो जाएगा। अब बेटा की जो ये पत्नी है तो ये इसकी क्या हो जाएंगी, लक्ष्मी से कैसे संबंधित है, लक्ष्मी से कैसे संबंधित है, यहाँ पे कहा गया है लक्ष्मी से कैसे संबंधित है पुष्पा। तो पुष्पा को हम बताएंगे कैसे संबंधित है दोस्तों। तो ये देखिए यानी लक्ष्मी कैसे संबंधित है ये पुष्पा से, लक्ष्मी कैसे संबंधित है पुष्पा से। तो ये देखिए लक्ष्मी की ये पुष्पा कौन हो जाएंगी, ये बहू हो जाएंगी, यानी कि इनके बेटे की जो पत्नी है ये इनकी बहू ही तो कहलाएंगी। बहू शब्द हमारा दिया गया है डी पे, तो डी हमारे इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 142 के बाद दोस्तों 143 नंबर क्वेश्चन, और यहां से देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा गया है कि टॉम ने कहा जेरी की चाची मेरी माता के पिता की दूसरी पुत्री है और मेरी नानी को केवल दो पुत्रियां ही थी, जेरी की माता का टॉम से क्या रिश्ता है, ये बात यहाँ से हमको बताना है। देख लीजिएगा सबसे पहले इसने कहा, टॉम ने कहा जेरी की चाची। देखिए सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बना लेते हैं दोस्तों, जेरी लिख लेते हैं। जेरी की चाची जो होंगी मेरी माता के पिता, यानी कि जेरी के माँ के पिता, तो यहाँ पे जेरी के माँ के पिता, तो देखिए जेरी के माँ, तो यहाँ पे हम जेरी के माँ बना लेते हैं, और माँ के पिता यानी कि ऊपर और चढ़ जाएंगे दोस्तों, तो यहाँ पे माँ के पिता हो जाएंगे, ठीक है। यानी कि इसने जेरी की चाची जो है, जेरी की चाची भी बाद में कर लेते हैं, जेरी की चाची मेरी माता के पिता की दूसरी पुत्री हैं। अब जेरी की जो चाची होंगी कहा है कि मेरी माता यानी कि मेरी माता के पिता की दूसरी पुत्री हैं, यानी कि इनकी दूसरी पुत्री है, पिता की दूसरी पुत्री, एक पुत्री तो फर्स्ट नंबर की पुत्री तो जेरी की माँ हो गई, और दूसरी पुत्री मान लीजिएगा यहाँ पे ये दूसरी पुत्री यहाँ पे हो गई, ये दूसरी पुत्री हो गई यहाँ पे, ये जेरी की कह रहा है चाची है। ये दोस्तों क्या कहा है, एक प्रकार से मौसी होंगी, माँ की बहन, यानी कि ये माँ की कौन हो जाएंगी, ये माँ की बहन हो जाएंगी। देखिए ये माँ की बहन बन जाएंगी। माँ की बहन को हम लोग क्या बोलते हैं, मौसी बोलेंगे। लेकिन यहाँ पे किताब में आपको क्या बता रखा है, चाची बता रखा, तो आप चाची भी रख सकते हैं दोस्तों, चाची भी सही माना जाएगा। यहाँ पे ये लीजिएगा, हमने यहाँ पे चाची रख दिया क्योंकि चाची क्वेश्चन में बता रखा है। अब अगर आगे देखेंगे, यहाँ पे देख लीजिएगा, तो यहाँ से अब और आगे हमारा क्या दिया गया है, ये थोड़ा सा हम इसको चाची और साफ सुथरा लिख देते हैं, ये हो गया। आगे देखेंगे, हाँ दूसरी पुत्री हैं, पिता की दूसरी पुत्री हैं, और मेरी नानी को केवल दो पुत्रियां ही हैं। मेरी नानी को, जेरी ने कहा है कि मेरी नानी को केवल दो ही पुत्रियां हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर हम इनकी पत्नी बना लेते हैं, यानी कि इनकी जो ये पत्नी हो जाएंगी, ये जो इनकी पत्नी होंगी यही तो जेरी की नानी होंगी, यानी कि माँ की माँ। देखिए माँ की माँ जो हो जाएंगी ये जेरी की क्या बन जाएंगी, जेरी की नानी हो जाएंगी, ये जेरी की नानी हो जाएंगी, ठीक है। माँ की माँ जो होती है वो जेरी की नानी हो गई।
अब यहाँ से देखें तो इनका एक पेयर बन जाएगा हस्बैंड वाइफ का, तभी तो ये पेयर हो गया, ठीक है। उनके कहा गया केवल दो ही पुत्रियां हैं। हाँ देखिए इनकी पत्नी की दो ही पुत्रियां हैं, पहली पुत्री इनकी माँ हो जाएगी, दूसरी पुत्री इनकी एक ये है। तो जेरी की माता का टॉम से क्या संबंध है? टॉम ने जेरी की चाची, अच्छा जेरी की यहाँ पे टॉम, अब टॉम को हमको बनाना है दोस्तों, टॉम कहाँ जाएगा? तो टॉम अगर हम देखें तो टॉम ने कहा कि जेरी की चाची मेरी माता, देखिए जेरी की चाची मेरी माता की दूसरी पुत्री है, टॉम कह रहा है, तो यानी कि मेरी माता की दूसरी पुत्री है, यानी कि मतलब टॉम ने कहा जेरी की जो चाची है, जेरी की ये चाची हो गई, जेरी की चाची मेरी माता, जेरी की चाची जो है मेरी माता की दूसरी पुत्री है। टॉम कह रहा है मेरी माता, तो टॉम इस जगह पे हम टॉम रख दें, टॉम कह रहा ना, टॉम कह रहा है मेरी जेरी की चाची, जेरी की चाची ये हो गई, मेरी माता तो इसकी माता ये हो जाएंगी, इसकी माँ ये बन जाएंगी, मेरी माता के पिता, मेरी माता के पिता की दूसरी पुत्री है दोस्तों, तो दूसरी पुत्री ये हो गई, ठीक है। तो अब यहाँ पे कहा गया है जेरी का टॉम, जेरी की माता का टॉम से क्या रिश्ता है, मतलब जेरी की माँ टॉम से क्या रिश्ता है जेरी की माँ का, ये बात हमको बताना है। टॉम का क्या रिश्ता है जेरी की माँ से, देखिए टॉम का क्या रिश्ता है जेरी की माँ से, अगर यहाँ से अगर आप देखेंगे तो ये पूछा गया है इसका, ये टॉम का क्या रिश्ता है जेरी की माँ से, तो यानी कि टॉम की माँ की बहन है ये, तो ये क्या हो जाएंगी, ये हो जाएंगी मौसी कहा जाएगा, या फिर आप दोस्तों चाची भी कह सकते हैं। तो मौसी और चाची दो में से कोई एक दिया गया होगा। देखिए मौसी शब्द हमारा ये दिया गया बी पे, तो 143 का हमारा बी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 143 के बाद दोस्तों 144 नंबर, और यहाँ से देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा गया है कि गणेश ने कहा अंजलि मेरे दादा की एकमात्र बहू की पोती है, गणेश अविवाहित है और उसकी एक ही बड़ी बहन है, गणेश अंजलि से किस प्रकार संबंधित है, ये बात यहाँ से हमको बताना है। तो यहाँ पे अगर देखें तो सबसे पहले इसने क्या कहा है कि गणेश ने कहा अंजलि, गणेश जो कह रहा है, देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे लिख देते हैं गणेश, तो हमने लिख दिया दोस्तों गणेश। अब गणेश क्या कह रहा है, अंजलि जो है मेरे दादा की एकमात्र बहू की पोती है। अब देखिए इसने कहा, गणेश ने कहा अंजलि जो है मेरे दादा की एकमात्र बहू है। गणेश ने कहा, गणेश के दादा कौन हो जाएंगे, देखिए गणेश के पिता के पिता जो हो जाएंगे गणेश के, ये कौन बन जाएंगे, ये गणेश के दादा बन जाएंगे। तो यहाँ से हमने क्या रख दिया दोस्तों, गणेश के दादा रख दिया। अंजलि मेरे दादा की, अंजलि जो है मेरे दादा की एकमात्र बहू की पोती है, एकमात्र बहू, तो देखिए ये एकमात्र बहू यानी कि क्या हो जाएगा, ये मात्र बहू ये बनेंगी जाकर के, ये यहाँ पे बहू बनेंगी जाकर, अर्थात ये क्या हो जाएंगे, ये हस्बैंड वाइफ बन जाएंगे, ये क्या हो जाएंगे, हस्बैंड वाइफ हो जाएंगे। जब ये दोस्तों हस्बैंड वाइफ हो जाएंगे, अब इसमें कहा है कि बहू की पोती है, तो ये बहू की दोस्तों इसने क्या बता दिया गया है कि ये बहू की क्या हो जाएगी, पोती हो जाएगी, यानी कि इनकी बेटी यानी कि इनकी बेटी की बेटी हो जाएगी, इनकी बेटी की यहाँ पे मान लीजिएगा बेटी हो जाएगी, तभी ये पोती बनेगी जाकर के। देखिए ये इनकी बेटी की बेटी हो जाएगी, तभी तो कहा है उसकी एक ही, हाँ गणे, अब यहाँ एकमात्र बहू की पोती है, बहू की पोती है तो ये तब जाके बहू की पोती बन जाएगा दोस्तों। ये बहू की क्या बन जाएगा दोस्तों, ये बहू की पोती बन जाएगी। फिर कहा गया गणेश अविवाहित है, ये गणेश की भी मान लीजिए शादी नहीं हुई है, ठीक है, ये अनमैरिड है गणेश भी। फिर कहा है और उसकी एक ही बड़ी बहन है, गणेश की कहा है उसकी एक ही बड़ी बहन है, तो अर्थात इसका मतलब ये गणेश की बड़ी बहन कौन हो जाएगी, ये गणेश की बहन बन जाएगी। ये गणेश की कौन बन जाएगी, ये बन जाएगी बहन बन जाएगी, यही बड़ी बहन हो जाएगी। अब देखिए गणेश के पिता ये हैं और तो ये गणेश की कौन हो जाएंगी, ये पति पत्नी है तो ये गणेश की माँ बन जाएंगी, ये गणेश की माँ बन जाएंगी। अब आगे देख लीजिएगा, गणेश अंजलि से किस प्रकार संबंधित है, यानी अंजलि से किस प्रकार संबंधित है गणेश, ये बात यहाँ पे बताना है। मतलब अंजलि से किस प्रकार संबंधित है, यहाँ पे यही अंजलि है दोस्तों, इसी की अंजलि की बात की गई, इसी जगह पे जो इनकी ये बनी है ये अंजलि है। तो कहा गया ये अंजलि का संबंध गणेश से क्या, अंजलि से किस प्रकार संबंधित है गणेश। देखिए ये गणेश की बहन की बेटी हैं, गणेश की बहन की बेटी हैं, अर्थात ये कौन हो जाएंगी, ये अंजलि गणेश से किस प्रकार संबंधित है, ये अंजलि के गणेश कौन हो जाएंगे, मामा हो जाएंगे दोस्तों। क्या हो जाएंगे, मामा, यानी कि अंजलि की मम्मी के जो भाई हैं वो कौन होते हैं, मामा होते हैं। तो मामा शब्द हमारा दिया गया है ए पे, तो 144 का दोस्तों हमारा ए के साथ एक क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 144 के बाद दोस्तों 145 नंबर, और 145 नंबर क्वेश्चन पर देख लीजिए, यहाँ पे दिया गया है कि रीता ने सीमा का परिचय कराया उसकी माँ के पिता के इकलौते बेटे की बेटी के रूप में। रीता सीमा से किस प्रकार संबंधित है, ये बात हमको बताना है। देख लीजिए सबसे पहले यहाँ पे रीता कहा है तो हमने यहाँ पे रीता रख दिया। रीता ने सीमा का परिचय करा के कहती है कि उसकी माँ के पिता, यानी कि सीमा के माँ के पिता, यानी कि सीमा के माँ के पिता के इकलौते बेटे की बेटी के रूप में कराया। देखिए यहाँ पे अगर हम देखें, यानी कि इसने ये कहा कि रीता ने सीमा का परिचय कराते हुए कहा कि उसकी माँ के पिता, यानी कि सीमा के माँ के पिता, यहाँ पे मान लीजिएगा सीमा होंगी, सीमा के माँ के पिता, यहाँ पे हम सीमा की माँ बना देते हैं, और माँ के पिता यहाँ पे देख लीजिएगा, माँ के पिता ये हो जाएंगे, सीमा के माँ के पिता ये हो गए, परिचय कराया उसके माँ के पिता के इकलौते बेटे। अब यहाँ पे इनका देखें, इनके पिता का ये कौन हो जाएगा, यहाँ पे बेटा हो जाएगा, ये बेटा कौन सा हो जाएगा, ये इकलौता बेटा हो गया। यहाँ पे हम लिख देते हैं दोस्तों इकलौता, यहाँ पे आगे लिख देते हैं बेटा, इकलौता बेटा, इकलौते बेटे की बेटी के रूप में, इकलौते बेटे की ये बेटी, यानी इकलौते बेटे की ये बेटी, बेटी हमारे दोस्तों कौन हो जाएगा, ये इकलौते बेटे की बेटी के रूप में कराया। तो यहाँ पे देख लीजिए इकलौते बेटी की बेटी के रूप में कराया। ये थोड़ा सा हम क्या करते हैं यहाँ से, यहाँ पे हम लोग रीता ने सीमा का परिचय कराते हुए कराया उसकी माँ के पिता, यानी कि यहाँ पे अगर हम देखें तो रीता ने सीमा का परिचय कराया उसकी माँ के पिता के इकलौते बेटे। अगर हम डायग्राम को ऐसा कर लेते हैं, इस प्रकार से ना बना करके दूसरे तरीके से बना दें, तो यहाँ पे देख लीजिएगा इसने कहा है रीना, सबसे पहले रीना नहीं रीता कहा है, तो यहाँ पे हम क्या कह देंगे, रीता कहा है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे दोस्तों रीता। तो यहाँ पे हमने देख लीजिए रीता लिख दिया। अब कहा गया रीता ने सीमा का परिचय कराया कि उसकी माँ के पिता, यानी कि रीता के माँ के पिता, हमको ये कहना चाहिए रीता के माँ के पिता, यहाँ पे रीता के माँ के पिता हमने ये बना दिया, रीता के माँ के पिता के इकलौते बेटे। अब यानी कि इनका जो होगा यहाँ पे बेटा होगा वो भी क्या होगा, इकलौता बेटा होगा। यहाँ पे हम लिख देते हैं दोस्तों इकलौता, आगे लिख देते हैं दोस्तों बेटा, यहाँ पे इकलौता बेटा ये हो गया। इकलौता बेटा, इकलौते बेटे की बेटी के रूप में, यानी कि इनकी जो बेटी होगी, इनकी बेटी जो होगी यही हमारी कौन बनेगी, यही बनेगी हमारी सीमा बनेगी। ये कौन हो गई दोस्तों, सीमा बनेगी, इकलौते बेटे की बेटी के रूप में कराया। तो रीता जो है सीमा से किस प्रकार संबंधित है, ये जो रीता है सीमा से किस प्रकार संबंधित, सीमा से किस प्रकार संबंधित है रीता, ये बात यहाँ पे बतानी है। यानी कि रीता जो है ये रीता सीमा से किस प्रकार संबंधित है, ये बात बताना है। तो देखिए इसके माँ के पिता अर्थात इसके ये कौन हो जाएंगे, ये नाना हो जाएंगे। नाना की ये जो बेटा है अर्थात ये इसका कौन हो जाएगा, ये इसका भाई हो जाएगा, यानी रीता के माँ का भाई हो गया। तो ये कौन हो जाएगा, रीता का ये मामा बन जाएगा। मामा जब बन जाएगा तो मामा की जो बेटी होगा तो वो कौन हो गई दोस्तों, ये बहन ही होगी, यानी कि वो कौन सी बहन होगी, ममेरी बहन हम लिख सकते हैं दोस्तों। क्या लिख सकते हैं, ममेरी बहन। तो यहाँ पे बहन शब्द दिया गया, ममेरी शब्द नहीं दिया गया, तो इसका मतलब दोस्तों ये क्या हो जाएगा, बहन। यानी 145 का हमारा ए के साथ ये क्वेश्चन राइट हो जाएगा। और आगे हम लोग देखेंगे दोस्तों 146 नंबर क्वेश्चन, यहाँ से देख लीजिएगा अगला 146 नंबर में दिया गया है। इस पे कहा गया है कि अनीता अर्जुन के मामा के पिता की इकलौती बेटी है। अनीता अर्जुन से कैसे संबंधित है, ये बात यहाँ से हमको बतानी है। तो यहाँ पे अर्जुन, अनीता जो कह रहा अर्जुन के मामा, देखिए सबसे पहले अगर यहाँ पे देखें हम अर्जुन लिख देते हैं, अर्जुन के मामा के पिता की इकलौती बेटी है, तो अर्जुन के मामा, तो अर्जुन के मामा पहले हम बनाते हैं। तो यानी कि मान लीजिए कि अर्जुन की माँ होंगी और जो माँ का जो ये भाई होगा, माँ का जो ये भाई होगा यही अर्जुन का कौन बन जाएगा, यही अर्जुन का मामा बन जाएगा। ठीक है, जो माँ का भाई होगा वो अर्जुन का मामा बन जाएगा। यानी कहा है अर्जुन के मामा के पिता की इकलौती बेटी है, अर्जुन के मामा के पिता, यहाँ पे यानी इनके पिता बताया गया है, इनके पिता की ये अनीता जो है, अनीता इनके मामा के पिता की इकलौती बेटी हो जाएंगी। ये कौन हो जाएंगे दोस्तों, इकलौती बेटी हो जाएंगी। यहाँ पे हम लिख देते हैं इकलौती, आगे लिख देते हैं दोस्तों बेटी, तो यही हमारी क्या होगी, यही हमारी अनीता हो जाएंगी। ये कौन हो जाएंगे दोस्तों, हमारी अनीता हो जाएंगी। अर्जुन से कैसे संबंधित है, यही कौन हो जाएंगे दोस्तों, हमारी अनीता बन जाएंगी।
तो यानी कि अर्जुन की माँ ही अनीता है, तो कहा गया है अर्जुन से कैसे संबंधित है अनीता। तो यहाँ पे अगर देखें तो अर्जुन से ये कैसे संबंधित है दोस्तों, ये माँ से संबंधित है, यानी कि माँ है, तो माँ शब्द हमारा यहाँ पे देख लीजिए दिया गया बी पे, तो 146 का हमारा बी के साथ क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 146 के बाद दोस्तों 147 नंबर, और यहां से देख लीजिए इस पे दिया ये गया है, इस पे कहा गया है कि विजय शर्मिला से कैसे संबंधित है यदि वह उन्हें अपनी माँ की माँ की इकलौती पोती की बेटी के रूप में परिचय कराता है। ये बात हमको बताना है, विजय शर्मिला से कैसे संबंधित है, ये बात इसने कहा है। विजय जो है कह रहा है शर्मिला से कैसे संबंधित है, यदि विजय कैसे संबंध बताता है, विजय कहता है यदि वह उन्हें अपनी माँ, यानी कि देख लीजिएगा विजय हमने यहाँ पे ये लिख दिया, विजय बताता है यदि वह उन्हें अपनी माँ की माँ, यानी विजय की माँ की दोस्तों माँ, विजय की माँ की हमने यहाँ पे रख दिया दोस्तों माँ, विजय की माँ की माँ माँ की इकलौती पोती की बेटी के रूप में परिचय कराता है। इकलौती पोती, इकलौती दोस्तों क्या, इकलौती पोती। तो दोस्तों यहाँ पे इकलौती पोती कैसे हो जाएगा, यहाँ पे देख लीजिएगा, अगर देखें तो इकलौती पोती हमारा बनेगा। अगर यहाँ पे हम कह लेते हैं इसके विजय की माँ का इस जगह पे क्या हो जाएगा दोस्तों, भाई हो जाएगा। भाई की जो इस जगह पे बेटी होगी, इस जगह पे भाई की जो बेटी बनेगी आकर के, यानी कि अगर हम देखें तो ये भाई की जो बेटी बनेगी, यानी कि ये भाई की बेटी बनेगी और बेटी यानी कहा ना इकलौती, यानी कि माँ की इकलौती पोती, इकलौती पोती की बेटी, तो माँ की इकलौती पोती, तो यानी कि यहाँ पे देख लीजिएगा ये यही इसकी क्या हो जाएगी, इसकी भी माँ हो जाएगी, इसकी भी माँ हो जाएगी। इसकी इकलौती पोती अगर देखेंगे तो ये हो जाएगा इकलौती पोती की बेटी, यहाँ पे ये हो जाएगा इकलौती पोती की, ये कौन हो जाएगा दोस्तों, ये बेटी हो जाएगा। यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, ये हो जाएगा हमारा इकलौती, आगे लिख देंगे दोस्तों पोती लिख देंगे, इकलौती पोती, ये इकलौती पोती की कौन हो गई, बेटी हो गई, इसी के रूप में परिचय कराता है। ये कौन हो जाएगी, एक प्रकार से ये कह लीजिए ये हमारी शर्मिला हो गई। कौन हो गई दोस्तों, ये शर्मिला हो गई। तो अब दोस्तों क्वेश्चन में पूछा है कि इकलौती पोती की बेटी के रूप में परिचय कराता है, तो यही शर्मिला हो जाएगी। तो कह रहा है विजय का शर्मिला से कैसे संबंधित है, यानी शर्मिला कैसे संबंधित है विजय से, यानी कि ये जो शर्मिला है ये विजय से कैसे संबंधित, देख लीजिएगा। अब यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये इनकी बेटी है, तो कहीं ना कहीं ये इनका कौन हो जाएगा, ये इनकी, ये भाई हो जाएगा, ये इनकी माँ की, ये क्या हो जाएगा, ये माँ के इनके भाई हो जाएगा। तो भाई हमारा ये शर्मिला कौन बन जाएगा, मामा बन जाएगा। तो मामा शब्द हमारे यहाँ पे देख लीजिए कहाँ पे दिया गया है, डी पे। तो 147 का हमारा डी के साथ ये क्वेश्चन राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे 147 के बाद दोस्तों 148 नंबर, और यहाँ से देख लीजिए दिया गया है कि अंकित ने शीला का अपने बेटे के दादा की एकमात्र बहन के रूप में परिचय करवाया। शीलाध अंकित से कैसे संबंधित है, यानी शीलाध का मतलब हो गया शीला अंकित से कैसे संबंधित है।
तो यहाँ पे देख लीजिएगा ये हमारे नामा राशि है। यहाँ पे बताया गया कि अंकित ने शीला का अपने बेटे के दादा की एकमात्र बहन, तो यहाँ पे देख लीजिएगा सबसे पहले इसने बताया है, तो हम यहाँ पे मान लेते हैं अंकित मान लेते हैं कहीं पे, तो यहाँ पे मान लीजिएगा ये हमारे कौन हो जाएंगे, ये हो गए अंकित। अब आगे कहा अंकित ने शीला का अपने बेटे के दादा, यानी कि अपने बेटे के दादा, देखिए मतलब अंकित ने शीला का अपने बेटे के दादा, अपने बेटे यानी कि ये मेरे बेटे के दादा, यानी दादा कौन होंगे, यानी कि हमारे जो पिता होंगे, यानी कि ये हमारे जो पिता होंगे यही हमारे बेटे के कौन हो जाएंगे, ये दादा बन जाएंगे, यही हमारे दादा बन जाएंगे। अपने बेटे के दादा की एकमात्र बहन, अपने दादा के बेटे की एकमात्र बहन, तो अगर देखें तो इनकी एकमात्र बहन यहाँ पे लिख देते हैं, ये हो गई दोस्तों, कौन हो गई, बहन हो गई, वो भी कौन सी दोस्तों, एकमात्र बहन है दोस्तों, एकमात्र बहन है और इनकी दूसरी कोई बहन नहीं है, ठीक है ना। एकमात्र बहन, एकमात्र बहन के रूप में परिचय करवाया, एकमात्र बहन के रूप में परिचय करवाया। तो यहाँ पे बताना शीलाध अंकित से कैसे संबंधित है। ये जो शीलाध है मतलब शीला यही बनेगी जाकर, ये कौन हो जाएंगी, यानी इनकी जो बहन है यही हो जाएंगी शीला, इन्हीं का नाम शीला है, ठीक है ना। तो कह रहा है ये अंकित जो है, अंकित से कैसे संबंधित है शीला, यानी कि ये अंकित से कैसे संबंधित है ये शीला। देखिए अंकित के पिता की बहन, अंकित के पिता की बहन अर्थात ये कौन हो जाएंगे दोस्तों, ये बुआ हो जाएंगी। तो बुआ शब्द हमारा यहाँ पे देख लीजिए दिया गया है डी पे, बी पे, तो बी हमारे इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर। 148 का दोस्तों हमारा बी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट बन जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे और 148 के बाद दोस्तों 149 नंबर क्वेश्चन, और 149 नंबर क्वेश्चन पे यहाँ पे देख लीजिए दिया ये गया है, इस पे कहा गया है, कहा गया कि कपिल मीता की मां के पिता की इकलौती पोती के बेटे का भाई है। कपिल मीता से कैसे संबंधित है, ये बात यहाँ पे बतानी है हमको। तो यहाँ पे देख लीजिए सबसे पहले इसने कहा कपिल जो है मीता की माँ के पिता, देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे मान लेते हैं मीता और मीता के माँ, तो देखिए यहाँ पे हमने लिख दिया दोस्तों मीता की माँ के पिता, यानी कि इसके पिता, तो अब ऊपर और हम चले जाएंगे, यानी इसके पिता की इकलौती पोती। अब दोस्तों इकलौती पोती कैसे हो पाएगी, यानी कि जब इनका एक बेटा होगा, यहाँ पे देख लीजिएगा इनका एक यहाँ पे क्या होगा, बेटा होगा। अब बेटे का जब दोस्तों यहाँ पे मान लीजिएगा बेटे इकलौता, यहाँ पे क्या कहा, इकलौती पोती, तो बेटा क्या यहाँ पे क्या होगी, एक बेटी होगी, तभी जाके ये इनकी क्या बनेगी, ये इकलौती पोती बनेगी। यहाँ पे हम लिख देते हैं दोस्तों इकलौती, आगे लिख देते हैं दोस्तों पोती, इकलौती पोती तब जाकर के बनेगी इकलौती पोती। इकलौती पोती पोती के बेटे का भाई है, इकलौती पोती के बेटे यानी कि इसके बेटे, इकलौती पोती के ये बेटे का भाई है कौन, कपिल। यहाँ पे ये इसका भाई है दोस्तों, यहाँ पे इसका क्या है, भाई है। कौन, यहाँ पे कपिल। दोस्तों कपिल की बात की गई थी ना, ये कपिल जो है इनका भाई है। तो अब क्वेश्चन में कहा है कपिल, अब हाँ कहा है कि कपिल जो है मीता से कैसे संबंधित है, कपिल जो होगा मीता से कैसे संबंधित है। तो मीता यहाँ पे देख लीजिएगा कहाँ ये मीता है, तो मीता से कैसे संबंधित है कपिल, ये बात हमको ऐसे यहाँ से बतानी है, यानी कि ये कैसे संबंधित है ये बात यहाँ से हमको बतानी है। देख लीजिएगा ध्यान से, अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो यानी कि इनका ये बेटा जो है ये इनकी माँ होंगी, ये कौन होंगी इनकी, ये इनकी माँ बन जाएंगी, और ये कौन हो जाएंगे, माँ का ये क्या हो जाएगी, माँ की ये बहन हो जाएगी एक प्रकार से। गीता है ना, मीता लिखा हुआ है, तो मीता एक प्रकार से हमारा ये लेडी है, तो यानी कि मीता यानी कि इनकी क्या हो जाएगी, इनकी ये बहन हो जाएगी। तो अब देखिए यानी इनके मम्मी की जो बहन होगी तो वो क्या होगी, देखिए ये यानी कि ये दोनों भाई बहन है, यानी बेटा और ये भाई, यानी दोनों भाई भाई हैं, तो ये इनकी दोनों, इसकी भी ये माँ हो जाएगी और इसकी तो माँ ये आई है। अब माँ की जो बहन हो जाएगी तो ये कौन हो जाएगी दोस्तों, ये हो जाएगी दोस्तों, यानी कि एक प्रकार से कहा जाए तो ये मीता की कौन हो जाएगी, ये एक प्रकार से कहा जाए तो ये मीता का ये कौन हो जाएगा, मीता। अब मीता से पूछा ना, तो अगर कपिल से पूछा जाता तो ये मौसी हो जाती, लेकिन ये जो हो जाएगा मीता से पूछा गया है तो मीता जो है कपिल का, यानी कि मीता के बहन का बेटा जो हो जाएगा ये हो जाएगा भतीजा हो जाएगा। कौन हो जाएगा दोस्तों, भतीजा हो जाएगा। भतीजा शब्द हमारा यहाँ पे देख लीजिए दिया गया है सी पे, तो 149 का हमारा दोस्तों सी के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे लास्ट क्वेश्चन दोस्तों आज की सीरीज का, और आज के इस पार्ट का हमारा 150 नंबर और 150 नंबर क्वेश्चन में कहा है कि किट्टी ने क्या कहा है कि उत्तरा मेरी माँ के भाई की पत्नी है। उत्तरा जो है मेरी माँ के भाई की पत्नी की दो बेटियों में से एक है, कि दो, यहाँ पे दो शब्द है लिखा है, दो बेटियों में से एक है। किट्टी की माँ से उत्तरा की बहन किस तरह संबंधित है, ये बात हमको यहाँ पे बताना है। तो सबसे पहले अगर यहाँ पे हम लिख देते हैं दोस्तों किट्टी, आगे देख लीजिएगा किट्टी हमने लिख दिया। अब इसने ये कहा है, किट्टी ने कहा उत्तरा जो है, उत्तरा मेरी माँ के भाई की पत्नी, यानी कि किट्टी की माँ की भाई की पत्नी, यानी कि किट्टी की माँ हो गई, माँ के भाई। अब यहाँ पे माँ का इस जगह पे क्या हो जाएगा, माँ के भाई, यानी कि किट्टी ने कहा उत्तरा जो है मेरी माँ के भाई की पत्नी, मेरी माँ के भाई की पत्नी, यहाँ पे हमने ये पत्नी रख दिया दोस्तों, ये इनका एक हो जाएगा हस्बैंड वाइफ का पेयर बन जाएगा। ये तो यहाँ पे कौन था दोस्तों, ये इसकी भाई था।
हाँ, मेरे माँ के भाई की पत्नी की दो बेटियों में से एक है, यानी कि दो बेटियों में से एक है। कौन दोस्तों? किट्टी दो बेटियों में से एक है। किट्टी ने कहा उत्तरा जो है मेरी माँ के भाई की पत्नी की दो बेटियों में से एक है, यानी कि इसकी दो बेटियों में से एक है। कौन? एक हो जाएगी दोस्तों, यहाँ पे देख लीजिएगा, एक हो जाएगी यहाँ पे उत्तरा हो जाएगी, हमने यहाँ पे उत्तरा रख दिया। और दूसरी हमारी मान लीजिएगा यहाँ पे पहली कोई ये होगी और दूसरी हमारी यहाँ पे उत्तरा हो गई। ये दोस्तों कौन है? ये दोनों बेटियां हैं, ये भी बेटी है और ये भी हमारी बेटी है, ठीक है। हाँ, बेटियों में से एक है। किट्टी की माँ से उत्तरा की बहन किस तरह संबंधित है? उत्तरा की बहन देख लीजिए कहाँ है, उत्तरा की बहन ये है। जो संबंध किट्टी की माँ से उत्तरा का होगा वही इसकी बहन का भी होगा। तो यहाँ पे कहा गया है उत्तरा की बहन से किट्टी की माँ का संबंध पूछा है। तो देखिए उत्तरा की बहन यहाँ पे ये आपस में क्या हो जाएंगी, ये उत्तरा की बहन हो जाएगी। तो ये उत्तरा की बहन का किट्टी की माँ से संबंध पूछा है, तो ये यहाँ पे ये पूछा है। देखिए इसके अगर देखें तो इनकी ये कौन है, ये इनकी माँ है, ये इन दोनों की माँ है। माँ का ये पिता हो जाएगा दोस्तों, ये कौन हो जाएगा दोस्तों, ये पिता हो जाएगा। अब पिता की जो ये कौन है दोस्तों, पिता की जो ये बहन है, पिता की बहन कौन होगी दोस्तों, पिता की बहन होती है हमारी बुआ। तो अर्थात यहाँ पे हो जाएगा बुआ शब्द। बुआ शब्द हमारा देखिए दिया कहाँ पे गया है, ए ऑप्शन पे। तो 150 का दोस्तों हमारा ए के साथ ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। होप सो दोस्तों आपको अभी तक मेरे द्वारा बताए गए सारे क्वेश्चन बहुत अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। फिर भी दोस्तों आपको बता दूं, यदि किसी भी क्वेश्चन में किसी प्रकार कोई डाउट या डाउट बच रहा हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं, या फिर दोस्तों आप हमारे WhatsApp channel, Telegram channel, WhatsApp group से जुड़ सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको हमारी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं। और अपने किसी भी प्रकार के राय या सुझाव को हमें कमेंट सेक्शन में बता करके या फिर दोस्तों ग्रुप में बता दीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो सीरीज हमारी पसंद आए तो आप हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। और दोस्तों यदि चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी जरूर दबा लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।